Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? I hope each and every one of you is doing absolutely great. My name is Vipin Kumar Sharma and I am your biology mentor. और आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं माइंड मैप सीरीज के अंदर एक बहुत ही ज्यादा basic chapter of biology, that is cell the unit of life. जब भी आप बायोलॉजी की बात स्टार्ट करते हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप cell को जाने बिना बायोलॉजी पढ़ने लग जाएं। हम लोग ऑलरेडी सिस्टमैटिक्स को कवर कर चुके हैं, हम लोग प्लांट किंगडम देख चुके हैं, हम लोग the living world देख चुके हैं, but it becomes very essential for you guys to understand cell before proceeding further. Systematics मान सकते हैं एक इंडिपेंडेंट यूनिट है जहां पर cell की थोड़ी बहुत बात जरूर होती है। जब आप किंगडम मोनेरा की बात करते हैं, किंगडम प्रोटिस्टा की बात करते हैं, फंजाई की बात करते हैं, प्लांट्स की बात करते हैं, एनिमल्स की बात करते हैं, तो डिफरेंट टाइप के सेल्स आपके दिमाग में आ जाते हैं। आपको पता लग जाता है कि अगर आप एक एनिमल cell ड्रॉ करेंगे तो उसके ऊपर cell वॉल नहीं आएगी, अगर आप एक प्लांट cell ड्रॉ करेंगे तो उसके ऊपर सेल्यूलोजिक cell वॉल आएगी, अगर आप काइटिन को ड्रॉ करेंगे तो उसके ऊपर काइटिन की cell वॉल आएगी, अगर आप बैक्टीरिया को ड्रॉ करेंगे, खासकर you bacteria को, तो पेप्टिडोग्लाइकन की cell वॉल उसके ऊपर आएगी। तो इस तरीके की चीजें और फैक्ट्स हमारे दिमाग में ऑलरेडी होते हैं, लेकिन दोस्तों अब हम cell को बखूबी जानने वाले हैं from the basic aspect, starting with the definition of cell to the structure of prokaryotic cell, all the important uh, parts of a prokaryotic cell, structure of eukaryotic cell, all the important parts that are organelles of eukaryotic cell, हर चीज को आप एकदम माइन्यूट तरीके से जानेंगे। Since this is a mind map lecture, तो काफी सारे फ्लो चार्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, काफी सारे इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आप लोगों को जानने को मिलेंगे, एंड एन सी ई आर टी के लगभग नब्बे परसेंट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जहां से आपका क्वेश्चन बन सकता है, वो सारे पॉइंट्स यहां पर आपको इनकॉर्पोरेटेड मिलेंगे। इस लेक्चर को आपको बैठ करके आराम से सुनना है, आंखों के सामने अपनी एन सी ई आर टी रखनी है, और आप देखोगे कि मात्र एक घंटे के अंदर या सवा घंटे के अंदर आपका ये चैप्टर रैप अप हो चुका है। So without any further delay, let's start this beautiful chapter called cell the unit of life. अब जैसा कि हमारे टाइटल के अंदर ही लिखा हुआ है cell the unit of life, unit का मतलब होता है इकाई। यानी अगर आप एक घर बना रहे हैं और एक घर को बनाने के लिए अगर एक लाख ईंटें लगी हैं तो आपने सबसे पहले एक ईंट रखी होगी, फिर उसके बगल में दूसरी ईंट, तीसरी ईंट, चौथी ईंट एंड सो ऑन। फिर आपने ईंट के लेवल्स बनाने स्टार्ट कर दिए होंगे, उससे आपकी दीवार खड़ी हुई, फिर मल्टीपल दीवारें खड़ी हुई, फिर आपकी छत आई एंड अल्टीमेटली आपका घर तैयार हुआ। यानी अगर मैं बोलूं कि आपका घर एक लाख ईंटों से बना हुआ है, लेकिन एक जो ईंट है वही अपने आप को बार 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 रिपीट कर रही है, तो ये बात गलत नहीं होगी, राइट? एंड सिमिलरली हमारी बॉडी अगर आप देखें तो हमारी बॉडी भी जो है ये सेल्स से मिलकर बनी हुई है। अगर आप हमारी लाइफ की शुरुआत देखेंगे तो क्या हुआ, let's say this is a male parent, this is a female parent. अगर हम देखें तो यहां से एक हैप्लॉइड गैमेट आया होगा जिसको हम बोलते हैं स्पर्म, यहां से एक हैप्लॉइड गैमेट आया होगा जिसको हम बोलते हैं ओवम। ये दोनों के दोनों गैमेट्स आपके क्या कर चुके होंगे, फ्यूज कर चुके होंगे। एंड जब ये दोनों के दोनों गैमेट्स फ्यूज कर चुके होंगे तब आपका बनेगा एक डिप्लॉइड जाइगोट। डिप्लॉइड जाइगोट एक सिंगल cell है, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं the connection और the connecting link between two different generations. यानी मदर और फादर के गैमेट जब फ्यूज हुए तो जाइगोट मिला, यानी कि यहां पर क्या हुआ दोस्त, आपके मदर फादर के कैरेक्टर्स मर्ज हुए हैं एंड ये जाइगोट आगे क्या करेगा, डिवाइड करेगा, ठीक है, यानी मल्टीपल सेल्स बनाएगा एंड डिफरेंशिएट करेगा, यानी अलग अलग टाइप के cell बनाएगा। अगर आप अपनी बॉडी को देखें तो दो सौ से भी ज्यादा टाइप के सेल्स आपकी बॉडी के अंदर पाए जाते हैं। तो सेल्स का नंबर भी बढ़ेगा और डिफरेंट टाइप के सेल्स भी बढ़ेंगे और क्या बन जाएगा आपका यहां पर, ह्यूमन बॉडी बन जाएगी, राइट, पूरी की पूरी कंप्लीट ह्यूमन बॉडी यहां पर बन जाएगी। तो हमारी लाइफ की शुरुआत कैसे हुई? एक सिंगल सेल्ड जाइगोट की फॉर्मेशन से हुई, जिससे हमारी पूरी बॉडी तैयार हुई है। तो हमारी बॉडी की जो इकाई है इसे हम क्या कहते हैं, cell कहते हैं। ये जो है आपका जाइगोट, ये क्या है आपका, एक सिंगल cell ही तो है। ये cell अपने आप को रिपीट कर करके क्या बनाता है, हमारी पूरी बॉडी तैयार कर लेता है। और ये जो cell है मेरे दोस्त, ये क्या है, हमारी स्ट्रक्चरल यूनिट है, यानी ये हमारी बॉडी का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर तैयार कर रहा है। तो it is a structural unit, right, as well as what it is, it is the functional unit. यानी हमारी बॉडी के जो भी मेटाबॉलिक फंक्शंस होते हैं, जो भी रिएक्शंस हो रहे हैं, वो भी सारे cell के अंदर ही हो रहे हैं, साइटोप्लाज्म में, राइट। तो स्ट्रक्चरल यूनिट भी यही है और फंक्शनल यूनिट भी यही है। और यही तो दो मेन फंडामेंटल फीचर हैं भाई, या तो आपकी बॉडी का स्ट्रक्चर होगा और आपकी बॉडी कुछ ना कुछ फंक्शन कर रही होगी, तो इन्हें हम क्या बोलते हैं, फंडामेंटल फीचर बोलते हैं। इनके बिना तो जीवन है ही नहीं। इसीलिए आपके cell को क्या कहा जाता है, the fundamental structural and functional unit of life. अब आपको पता लग जाना चाहिए फंडामेंटल वर्ड कहां से आया, स्ट्रक्चरल वर्ड कहां से आया, फंक्शनल वर्ड कहां से आया, राइट। अब देखिए क्या लिखा हुआ है cell के बारे में, fundamental structural and functional unit of all living organism. All word is important. दुनिया का कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर cell होना जरूरी है। लिविंग वर्ल्ड चैप्टर में आपको मैंने बताया था, if you want to list some sort of defining features of living organism, this would be one of them. Cellular organization, virus में खुद का cell नहीं होता, इसीलिए उसे प्योरली लिविंग नहीं बोलते, उसे कनेक्टिंग लिंक बोलते हैं between living and non living. Virus अगर मेरे स्टाइलस के ऊपर बैठा हुआ है तो ये जो है नॉन लिविंग स्टेट में है, क्रिस्टलाइन स्टेट में है, इनर्ट स्टेट में है, लेकिन जब मैं इसे इनहेल कर लूंगा, जब ये मेरी बॉडी के अंदर चला जाएगा, किसी cell के अंदर घुस जाएगा, तभी जाके ये लिविंग होगा, राइट। यानी इसको भी cell चाहिए, किसी और का cell चाहिए, लेकिन cell तो चाहिए भाई। तो cell जो है ये आपका क्या है, हर लिविंग ऑर्गेनिज्म की पहचान है, इसीलिए हम इसे क्या बोल रहे थे, आपका डिफाइनिंग फीचर बोल रहे थे लिविंग वर्ल्ड चैप्टर के अंदर। अब ऑर्गेनिज्म जो है इनमें एक cell भी पाया जा सकता है और आपका मल्टीपल सेल्स भी पाए जा सकते हैं। जैसे आप खुद का एग्जांपल लो, आपकी बॉडी में ट्रिलियंस ऑफ सेल्स है, लेकिन वहीं पर अगर आप बैक्टीरिया की बात देखो तो एक ही cell है।
अगर आप प्रोटिस्टा की बात देखो तो उसके अंदर चाहे क्राइजोफाइट्स हो, चाहे आपके डाइनोफ्लैजिलेट्स हो, ये सारे के सारे जो ऑर्गेनिजम्स हैं सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो है इसको हम थोड़ा कम समझते हैं, इसको हम कहते हैं यार एक ही तो cell है, क्या उखाड़ लेगा। लेकिन वो एक cell इंडिपेंडेंटली सर्वाइव कर पा रहा है। एक बैक्टीरिया अपना पूरा जीवन काल बहुत प्यार से गुजार सकता है। इसका मतलब एक cell जो है उसमें भी ये ताकत है कि वो सारे के सारे एसेंशियल फंक्शंस पोर्ट्रे कर सके लाइफ के एंड इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सके। तभी तो ये सेल्स आपके जिंदा होते हैं, तभी तो आपका बैक्टीरिया अपनी पूरी लाइफ साइकिल को कंप्लीट कर पाता है। तो एक cell भी वो सारे प्रोसेसेस कर पाता है जो आप एक बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स बॉडी के अंदर करने की कोशिश करते हैं। एक बैक्टीरिया जो है उसमें भी डी एन ए रेप्लिकेशन हो रहा है, आपके अंदर भी होता है, वहां भी ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, आपके अंदर भी होता है, वहां भी आपका ट्रांसलेशन होता है, आपके अंदर भी होता है। वो भी अपना क्या कर रहा है, नॉर्मल खाने पीने के लिए चीजें जुगाड़ रहा है और उसे ए टी पी बनाने की कोशिश कर रहा है, आप भी कर रहे हैं। यानी कि बेसिक जो एजेंडा है लाइफ का वो तो सेम है, खाना है, पीना है, रिप्रोड्यूस करना है और सर्वाइवल के लिए एक जंग है जो कि लड़नी है। जो चाहे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म हो, सिंपल ऑर्गेनिज्म हो, सबको इसी रूट से गुजरना है। कोई भी एक्सेप्शन यहां पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक साहब थे जिन्होंने पहली बार लिविंग cell को देखा, यानी जिंदा cell को देखा। और अगर आपसे कोई पूछ ले कि पहली बार नॉर्मली cell को किसने देखा, लिविंग विविंग छोड़ो, पहली बार नॉर्मली cell को किसने देखा, तो रॉबर्ट हुक नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने सोलह सौ पैंसठ में सबसे पहले क्या देखा था, एक कॉर्क cell देखा था। एंड एक कॉर्क cell जो था ये आपका ऑब्वियसली क्या था, डेड cell था, क्योंकि उन्हें सिर्फ कॉर्क की cell वॉल्स दिखाई दे रही थी, उन्हें सिर्फ आउटर बाउंड्री दिखाई दे रही थी, अंदर प्रोटोप्लाज्म नहीं था। बट अगर आप बोलें कि डेड cell सबसे पहले किसने देखा, रॉबर्ट हुक। अगर कोई आपसे स्पेसिफिकली ये वर्ड पूछ ले कि लिविंग cell किसने देखा, इसका मतलब वो आपको डायरेक्ट करना चाह रहा है टुवर्ड्स एंटोन वॉन ल्यूवेनहॉक, उन्होंने पहली बार लिविंग जो है आपका cell देखा। रॉबर्ट ब्राउन साहब ने क्या डिस्कवर किया, न्यूक्लियस डिस्कवर किया। रॉबर्ट ब्राउन साहब ने न्यूक्लियस डिस्कवर किया दोस्त। रॉबर्ट हुक साहब ने पहली बार डेड cell देखा। तो रॉबर्ट रॉबर्ट में कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। Then हम बात करते हैं cell थ्योरी की। cell थ्योरी मतलब कुछ साइंटिस्ट थे जिन्होंने अपने अपने जो व्यूज थे वो रखे अबाउट सेल्स। काफी साइंटिस्ट थे जो कि बॉटनिस्ट थे, so they started their research on plants. काफी साइंटिस्ट थे जो जूलॉजिस्ट थे, तो they started their research on animals and ultimately they found out कि चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, वो सारे के सारे सेल्स से और सेल्स के प्रोडक्ट से मिलकर बने हुए हैं। इस स्टेटमेंट को हम लोग कहते हैं cell थ्योरी। फिर एक और साइंटिस्ट आए जिन्होंने कहा कि यार आप ये तो बता रहे हो कि हम बने किस चीज के हैं, पर आप ये नहीं बता रहे कि cell डिवाइड कैसे करता है, नए सेल्स कैसे बनते हैं। तो जो नए साइंटिस्ट आए थे उनका नाम था रुडोल्फ विर्को, और विर्को साहब ने यह बताया कि new cells comes from the pre existing cells, यानी एक cell है वही डिवाइड करके दो नए सेल्स बनाएगा, फिर वही सेल्स डिवाइड करके और डॉटर सेल्स बनाएंगे।
तो new cells comes from pre existing cell, यानी ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला, ये बात कही रुडोल्फ विर्को साहब ने, एंड आपकी सेल थ्योरी कंप्लीट हो गई। तो सेल थ्योरी में आपको दो साइंटिस्ट के बारे में पढ़ना होता है, स्क्लेडेन एंड स्वान। याद करने की एक सिंपल ट्रिक बताता हूं। स्वान सेल्स आप पढ़ते हैं न्यूरोलॉजी के अंदर। जब आप न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन पढ़ेंगे, that is the twenty first chapter of eleventh class, तो आपको देखने को मिलेगा the structure of neuron, ठीक है। और न्यूरॉन जब आप देखेंगे तो आपको वहां स्वान सेल्स देखने को मिलेंगे, यानी वो जूलॉजी से रिलेटेड है। तो Schwann was a zoologist and बचे हुए आपके Schleiden, he was a botanist, ठीक है। तो cell theory was formulated by Schleiden, जो कि अठारह सौ अड़तीस में रिसर्च कर रहे थे प्लांट्स पर। क्यों? क्योंकि आपके एक जर्मन बॉटनिस्ट थे, ठीक है। एंड आपका स्वान जो कि अठारह सौ उनतालीस में लगभग आपका सेम टाइम के ऊपर एनिमल पर रिसर्च कर रहे थे, जो कि एक ब्रिटिश जूलॉजिस्ट थे। एंड जो स्वान सर थे, बाद में इन्होंने एनिमल और प्लांट को कंपेयर करने की भी कोशिश करी, ठीक है। और इन्होंने क्या बताया, इन्होंने ये बताया कि आपके जो ऑर्गेनिजम्स हैं, organisms are made up of cells and product of cells, है ना। हमारी बॉडी जो है वो सेल्स और सेल्स के प्रोडक्ट से मिलकर बनी हुई है। ये स्क्लेडन और स्वान साहब ने मिलकर के कोलैबोरेशन में बात कही, ठीक है। उसके बाद आपके आए रुडोल्फ विर्को साहब, और रुडोल्फ विर्को साहब ने क्या की, न्यू शेप दी इस थ्योरी को, मॉडिफाई कर दिया इस थ्योरी को, और इन्होंने कहा ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला, यानी नए सेल्स जो है वो पुराने सेल्स से ही मिलकर बनते हैं। तो दो पॉइंट्स आ गए आपके सेल थ्योरी के अंदर। कौन कौन से पॉइंट आ गए? All the living organisms are composed of cells, cell के बने हुए हैं, and products of cells. Second important thing, all cells arise from pre existing cells. तो ये वाला जो आपका फैक्ट है ये स्क्लेडन एंड स्वान ने दिया, और ये वाला जो है ये आपका रुडोल्फ विर्को साहब ने दिया। दोनों पॉइंट्स को मिला करके आपने कहा कि भैया सेल थ्योरी आपकी कंप्लीट हो चुकी है। अब देखते हैं सेल के अंदर हमें बेसिकली क्या क्या देखने को मिलता है, ठीक है। एक सेल के अंदर क्या क्या देखने को मिलता है? एक सेल के अंदर आपको देखने को मिलता है न्यूक्लियस, सेंटर के ऊपर बनाते भी जाते हैं साथ साथ। Let's say यहां पर एक रफ सेल हम लोग बना लेते हैं, यहां पर एक रफ सेल हम लोग बना लेते हैं। तो ये जो सेल है इसके अंदर आपको देखने को मिला एक डेंस स्ट्रक्चर, जिसको आप लोग क्या बोलते हो, न्यूक्लियस, ठीक है। ये जो न्यूक्लियस है ये एक डेंस स्ट्रक्चर है और इसके अंदर क्रोमोसोम होते हैं। न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम होते हैं। जैसे हमारा अगर आप डिप्लॉइड सेल का न्यूक्लियस देखोगे तो आपको छियालीस क्रोमोसोम मिलेंगे, हम लोग बोलते हैं तेईस पेयर ऑफ क्रोमोसोम, वो इसी के अंदर प्रेजेंट है। एंड जो क्रोमोसोम है उसके अंदर डी एन ए है। थोड़ा इसको डिटेल में बना लेते हैं। जैसे ये वाला आपका स्ट्रक्चर है, इसमें अगर आप देखो तो आपके क्रोमोसोम हो सकते हैं, इसमें आपके क्रोमोसोम हो सकते हैं। एंड जो क्रोमोसोम है मेरे भाई, इसके अंदर क्या पैक्ड मिलेगा आपको? डीएनए पैक्ड मिलेगा, यानी आपका जेनेटिक मटेरियल पैक्ड मिलेगा। तो पहली चीज ये रहती है कि भैया आपका डीएनए है डेंस स्ट्रक्चर, न्यूक्लियस है डेंस स्ट्रक्चर, उसके अंदर क्रोमोसोम, उसके अंदर डीएनए आपका पैक्ड है, ठीक है, ऑलराइट। अब यहां पर देखेंगे तो आपका मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस होता है, यानी आपका न्यूक्लियर एनवेलप जो है वेल डेवलप्ड रहता है। न्यूक्लियर एनवेलप आपका वेल डेवलप्ड रहता है। जिन ऑर्गेनिजम्स के अंदर, उन्हें हम कहते हैं यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। You का मतलब होता है ट्रू यानी असली, और कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस, यानी इनमें ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है क्योंकि उनके ऊपर क्या है, एक कवर है, एक लेयर है जिसे हम न्यूक्लियर एनवेलप बोलते हैं। बट अगर आपका न्यूक्लियर एनवेलप वेल डिफाइंड नहीं है तो आप cell को क्या बोलोगे? प्रोकैरियोटिक cell बोलोगे। फिर इस न्यूक्लियस को छोड़ के जो बचा हुआ यहां पर आपको पूरा का पूरा सिस्टम दिखाई दे रहा है, ये जो बचा हुआ पूरा का पूरा आपका एरिना है, इस पूरे बचे हुए एरिना को आप क्या बोलते हो? साइटोप्लाज्म बोलते हो, ठीक है। इस पूरे बचे हुए एरिना को आप साइटोप्लाज्म बोलते हो। और ये साइटोप्लाज्म क्या है आपका? Main arena of chemical reactions है, यानी आपके cell में जो भी इंपॉर्टेंट मेटाबॉलिक प्रोसेसेस होते हैं वो यूजुअली इसी एरिना के अंदर होते हैं, राइट। तो ये जो है आपका क्या है, एक सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स है, यानी यहां पर क्या है, cell में न्यूक्लियस के अलावा जहां पर बाकी सारी चीजें प्रेजेंट हैं, ये एक सेमी फ्लूइड सब्सटेंस यहां पर भरा हुआ है जिसमें मेटाबॉलिक रिएक्शंस आपके क्या होंगे, टेक प्लेस करेंगे। सो मेन एरिना जो है आपका सेलुलर एक्टिविटीज का, वो है एक सेमी फ्लूइड मैट्रिक्स जो कि आपका सारा का सारा वॉल्यूम भर देती है। समझ लीजिए एक बाल्टी है जिसे हम cell कह रहे हैं, उसके अंदर एक बॉल है, या आपने ठंडा होने के लिए तरबूज रखा है, तो तरबूज एक न्यूक्लियस हो गया, उसके ऊपर आप जितना भी पानी भरेंगे पूरी की पूरी बाल्टी को फिल करने के लिए, सारा पानी जो है, फ्लूइड जो है वो क्या है आपका साइटोप्लाज्म है, ठीक है। वो सारा का सारा फ्लूइड जो है ये क्या है आपका साइटोप्लाज्म है, इसी के अंदर सारे के सारे रिएक्शंस आपके होते हैं। ऑर्गेनेल्स की अगर आप बात करें तो आपका जो यूकैरियोटिक cell है उसमें मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स पाई जाती हैं, ठीक है, और कुछ एक चीजें आपके प्रोकैरियोटिक cell में भी पाई जाएंगी बट उनके ऊपर मेम्ब्रेन नहीं होगी, जैसे कि राइबोसोम्स। तो ऑर्गेनेल्स जो है या तो ये मेम्ब्रेन बाउंड होंगी जो कि आपकी प्रोकैरियोट्स में नहीं पाई जाएंगी, यूकैरियोट्स में पाई जाएंगी, ठीक है। और कुछ आपकी ऐसी ऑर्गेनेल्स हैं which are very specific जो कि मेम्ब्रेन लेस होती हैं, जिनके ऊपर मेम्ब्रेन नहीं होती, ठीक है। तो राइबोसोम जो है इसे हम यूनिवर्सल ऑर्गेनेल कहते हैं क्योंकि आपका हर cell के अंदर पाई जाती है, चाहे आपका प्रोकैरियोटिक हो, चाहे यूकैरियोटिक हो, चाहे यूनिसेलुलर, चाहे मल्टीसेलुलर, राइबोसोम सबके अंदर पाए जाएंगे। एंड आपका यूकैरियोट के अंदर भी एक मेम्ब्रेनलेस ऑर्गेनेल पाई जाती है जिनको आप क्या कहते हैं, सेंट्रियोल। सेंट्रियोल आपका सेल डिवीजन में हेल्प करता है, है ना। और ये सिर्फ किस में पाया जाता है, ओनली इन एनिमल्स। हमेशा याद रखना सेंट्रियोल आपका प्लांट cell में नहीं पाया जाता, सिर्फ एनिमल में ही ये पाया जाता है। तो सेंट्रियोल एंड सेंट्रोसोम सिर्फ और सिर्फ एनिमल में पाए जाते हैं, राइबोसोम आपका सब में पाया जाता है। बट एक खास बात है कि इन दोनों की दोनों चीजों में ही आपकी कोई मेम्ब्रेन नहीं होती। सेल मेम्ब्रेन जो कि सबसे आउटर बाउंड्री है एक एनिमल cell की, है ना। अगर आप एनिमल cell में बात करेंगे तो एनिमल cell में it is the outer most boundary, इसके ऊपर कोई बाउंड्री नहीं होती। लेकिन अगर आप प्लांट cell में देखोगे तो सेल मेम्ब्रेन के बाद क्या है, आपकी cell वॉल पाई जाती है। प्लांट cell के अंदर cell वॉल पाई जाएगी, एनिमल cell में cell वॉल आपकी एब्सेंट होती है, आपको अच्छे तरीके से पता है, ठीक है। ये एक जनरल ओवरव्यू था कि एक cell के अंदर पाया क्या क्या जाएगा। तो ये जो है, अगर आप इसे कह रहे हैं सी एम यानी सेल मेम्ब्रेन, तो इसके ऊपर एक और वॉल आपको देखने को मिलेगी जिसे आप क्या करेंगे, cell वॉल कहेंगे और लेबल करेंगे, इसे आप cell वॉल कहेंगे, ठीक है। तो सेल मेम्ब्रेन है, cell वॉल है, इसके अंदर और ऑर्गेनेल्स हो सकती हैं छोटी छोटी, जैसे राइबोसोम हो गया, जैसे समझ लो यूकैरियोटिक cell है तो माइटोकॉन्ड्रिया हो गया आपका, आपका क्लोरोप्लास्ट हो गया। तो एक प्लांट cell हुआ, अगर इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट है तो इसका मतलब वो फूड सिंथेसाइज कर रहा है, and so on. The cell could be really complicated. ये एक ओवरव्यू है cell का। अब हम लोग चलते हैं टुवर्ड्स the prokaryotic cell, है ना। पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूं। एक क्वेश्चन आता है neet के अंदर, what is the example of organelle within organelle? Organelle within organelle का एग्जाम्पल क्या है? आप अगर देखोगे कि ये जो आपका माइटोकॉन्ड्रिया है और क्लोरोप्लास्ट है जो मैंने बनाया है, इस माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर इस माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर इसका खुद का राइबोसोम हो सकता है। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर खुद का राइबोसोम हो सकता है। ये जो क्लोरोप्लास्ट है इसके अंदर इसका खुद का राइबोसोम हो सकता है। तो ऐसी सिचुएशन को हम क्या बोल रहे हैं कि राइबोसोम भी एक ऑर्गेनेल है और वो क्लोरोप्लास्ट नाम की ऑर्गेनेल के अंदर ही प्रेजेंट है। That's why it is called as organelle within organelle. तो आपका जो राइबोसोम है वो यूजुअली कहां पाया जाता है? रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे तो पाया ही जाता है, लेकिन इसके अलावा प्लांट में क्लोरोप्लास्ट पे एंड प्लांट्स एंड एनिमल पे माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर भी ये देखने को मिलते हैं। That's why इसे कहा जाता है organelle with in organelle system, ठीक है। अब आप देखिए कि प्रोकैरियोटिक cell क्या होता है। नाम क्या है भैया? प्रो, ठीक है। प्रो क्या हो गया आपका? प्रिमिटिव, यानी not so well developed. Karyon, karyon का मतलब हो गया आपका न्यूक्लियस, ठीक है, यानी प्रिमिटिव न्यूक्लियस यहां पर देखने को मिलेगा। अगर एक लाइन में बात खत्म कर दूं तो आप कह सकते हो कि यहां पर न्यूक्लियर एनवेलप एब्सेंट है, न्यूक्लियर एनवेलप यहां पर पाया ही नहीं जाएगा, यानी एक वेल डिफाइंड न्यूक्लियस जो है वो यहां पर नहीं पाया जाएगा। जो आपका जेनेटिक मटेरियल है, डी एन ए है, वो नंगा पुंगा पड़ा रहेगा, उसके ऊपर कोई कवर नहीं होगा, ठीक है। तो इन सेल्स में कौन आता है प्रोकैरियोटिक cell में? मोनेरा के सारे मेंबर। मोनेरा में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था? आपके बैक्टीरिया आ गए, आर्की बैक्टीरिया, you bacteria, आपका ब्लू ग्रीन एल्गी आ गया जिसे साइनोबैक्टीरिया बोलते हैं, तो by default it is bacteria, है ना, नाम में ही आ रहा है। माइकोप्लाज्मा आ गया जिसपे आपकी cell वॉल नहीं थी, तो ये प्लियोमॉर्फिक था, अपनी शेप को चेंज कर रहा था। And P P L O which is a type of mycoplasma only, तो सेम चीज आपकी यहां पर हो जाती है।
They are generally smaller. अगर आप देखोगे बैक्टीरिया का साइज काफी स्मॉलर है। अगर आप कंपेयर करना चाहो तो बैक्टीरिया का साइज यूजुअली, अगर आप मोटा मोटा एक रेंज लेके चलो तो एक से दस माइक्रोमीटर के बीच में होता है, जबकि एक टिपिकल यूकैरियोटिक cell का साइज दस से सौ माइक्रोमीटर के बीच में होता है, यानी दस गुना का साइज में डिफरेंस है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक cell के बीच में। And they multiply more rapidly. अगर आप देखोगे cell साइकिल cell डिवीजन में एक फैक्ट आप पढ़ते हो कि अगर आपको ई कोलाई को डिवाइड करना है, which is a bacteria, है ना, अगर आपको ई कोलाई को डिवाइड करना है तो ई कोलाई को अपने आप को रेप्लिकेट करने में कितना टाइम लगेगा? बीस मिनट का टाइम लगेगा। लेकिन अगर आप एक ह्यूमन cell की बात करते हो, स्टैंडर्ड ह्यूमन cell की बात करते हो, तो इसको रेप्लिकेट करने में कितना टाइम लगेगा? आपका चौबीस घंटे का टाइम लगेगा दोस्त। यानी चौबीस घंटे में जब तक आपका ह्यूमन cell एक से दो होगा तब तक इस्चेरिचिया कोलाई का cell कितना हो जाएगा, कितनी बार डिवाइड करेगा? एक घंटे में तीन बार डिवाइड कर रहा है बीस मिनट के हिसाब से, तो चौबीस घंटे में कितना डिवाइड किया? चौबीस इंटू तीन, सेवेंटी टू टाइम्स डिवाइड कर लेगा। और एक बार अगर वो डिवाइड कर रहा है तो एक से दो हुए, दो से चार हुए, चार से आठ हुए, सोलह हुए, बत्तीस हुए, चौसठ हुए, and so on. Seventy two times divide करके अपने आप को एक करोड़ से भी ज्यादा जो है नंबर में तब्दील कर देंगे, in fact even more than that, right. तो जब तक ह्यूमन cell एक से दो होता है तब तक बैक्टीरिया एक से एक करोड़ दस करोड़ हो सकता है, इतना तेजी से ये डिवाइड करते हैं। All prokaryotic cells are surrounded by cell membrane. Cell membrane तो आपकी सब में प्रेजेंट होती ही होती है, तो सेल मेम्ब्रेन आपकी होगी, लेकिन मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल नहीं होंगी, है ना। सेल मेम्ब्रेन है और cell वॉल है। बैक्टीरिया की cell वॉल किसकी बनती है? आपकी पेप्टिडोग्लाइकन की बनती है, तो पेप्टिडोग्लाइकन आपको यहां पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। माइकोप्लाज्मा जो है, जो कि एक्सेप्शन है, मैंने आपको बताया था इसमें cell वॉल नहीं होती, that's why it is pleomorphic. Pleo मतलब चेंज करता है, या मॉर्फिक यानी अपनी मॉर्फोलॉजी को। पहले गोल दिखाई दे रहा था, फिर ओवल दिखाई देने लगा, फिर ऐसे बेंड हो गया, क्योंकि इसमें cell वॉल तो है ही नहीं, यानी आउटर रिजिड जो अंबुजा सीमेंट का स्ट्रक्चर बना हुआ होता है, cell wall at mature stage is very tough, it's very rigid, जो कि आपको एक शेप प्रोवाइड करती है। अब cell वॉल ही नहीं है तो शेप कैसे भी चेंज हो सकती है, इसे हम कहते हैं pleomorphic nature of mycoplasma. Genetic material की अगर आप बात करें तो हमने लिखा है नेकेड, क्यों? क्योंकि इसके ऊपर न्यूक्लियर एनवेलप तो है नहीं, तो जो जेनेटिक मटेरियल है वो नंगा पुंगा प्रेजेंट रहेगा। इस मेन जेनेटिक मटेरियल को हम लोग क्या कहते हैं? न्यूक्लियोइड कहते हैं। अगर आप एक बैक्टीरियल cell ड्रॉ करेंगे तो उसका मेन जो जेनेटिक मटेरियल है, राइट, जहां पर आप बना रहे हो डी एन ए को, that is called as nucleoid. उसके अलावा डी एन ए के छोटे छोटे रिंगलेट्स भी पाए जाते हैं, रिंग्स भी पाई जाती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? प्लाज्मिड। ठीक है, ये स्मॉल सर्कुलर डी एन ए होते हैं।
Double stranded small circular D N A, यानी इस हिसाब का डी एन ए का एक राउंड है, एक और राउंड है, ऐसी छोटी छोटी मल्टीपल रिंग्स आपकी पाई जा सकती हैं <clears throat> इन अ प्रोकैरियोटिक cell. और यहां पर प्लाज्मिड में कुछ जीन्स पाए जाते हैं, कुछ छोटे से डी एन ए के टुकड़े पाए जाते हैं जो उन्हें आपका एंटीबायोटिक से बचाते हैं। तो प्लाज्मिड डी एन ए जो है ये इन्हें कुछ स्पेसिफिक फिनोटिपिक कैरेक्टर्स देता है, जैसे रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक। समझ लीजिए आपके पास एक प्लाज्मिड है जो क्लोरमफेनिकॉल रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। तो अब बैक्टीरिया के पास क्लोरमफेनिकॉल रेजिस्टेंस है, अगर मैं क्लोरमफेनिकॉल नाम की दवाई इसमें डालूंगा तो बैक्टीरिया जिंदा रहेगा क्योंकि वो रेजिस्टेंट है। सिमिलरली अगर एक बैक्टीरिया है जिसके पास एक जीन है which is tetracycline resistant, तो मैं अगर टेट्रासाइक्लिन नाम की दवाई डालूंगा तो बैक्टीरिया को कुछ भी नहीं होगा, वो जिस जिस चीज के लिए रेजिस्टेंट है वो वो चीज जो है उसे बचा लेगी, ठीक है। और सिमिलरली ये जो प्लाज्मिड है ये आप एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में भी ट्रांसफर कर सकते हो, जो कि हम बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ते हैं। तो बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन में भी इसका बहुत बड़ा रोल आपका देखने को मिलता है। Now let's ponder upon some of the important sizes which are given in N C E R T. कुछ आपके साइजेस हैं जो आपको याद करने हैं। माइकोप्लाज्मा जो है स्मॉलेस्ट cell है, और यहां पर अगर आप देखोगे तो पॉइंट थ्री माइक्रोमीटर जो है इसकी लेंथ होती है। और पीपीएलओ आपको अलग से दिया हुआ which is itself a type of mycoplasma, जिसका size point one micron N C E R T में बताया हुआ है। तो आपको स्पेसिफिकली देखना है कि आपसे पीपीएलओ पूछा है या फिर आपका माइकोप्लाज्मा पूछा है। बैक्टीरिया का एवरेज साइज जो है तीन से पांच माइक्रोन है, ठीक है। Ostrich egg largest single isolated cell है, क्योंकि एक जो गैमीट होता है, जो एग है, it's a gamete, it's a single cell. तो जो एग है उसका ऑस्ट्रिच का वो एक सिंगल cell है और वो इतना बड़ा होता है कि आप हाथ में ले सकते हो, तो वो सबसे बड़ा आइसोलेटेड सिंगल cell है। ह्यूमन रेड ब्लड cell की अगर आप बात करोगे तो सात माइक्रोमीटर इसका साइज होता है डायामीटर में, और ये बाय कनकेव डिस्क शेप होते हैं। इस तरीके का अगर आपका आर बी सी है तो ये वाला जो रीजन है भैया डायामीटर, ये आपका क्या हो जाएगा, सात माइक्रोन हो जाएगा। नर्व cell जो है, न्यूरॉन लंबे लंबे तार जो हमारी बॉडी में है, लॉन्गेस्ट cell है। लार्जेस्ट नहीं बोला, लॉन्गेस्ट बोला है, लंबाई ज्यादा है, चौड़ाई बहुत कम है, क्योंकि तार जैसे पतले पतले होते हैं ना, ऐसे ही। तो ये ब्रांच हो सकते हैं और लॉन्ग हो सकते हैं क्योंकि इन्हें काफी जगह सिग्नल्स पहुंचाने होते हैं। So these are some important things which you need to understand. इसके अलावा कुछ और साइजेस हैं, जैसे आपका वायरस का साइजेस है, है ना, point zero two to point two micron के आसपास, वो और छोटा होता है, but it is not living, तो इसलिए स्मॉलेस्ट लिविंग cell किसे बोला जाता है, आपका माइकोप्लाज्मा को ही बोला जाता है। ये बात भी हमें देखनी है। अब आप देखिए प्रोकैरियोटिक cell में हमें क्या क्या देखने को मिलता है, ठीक है। प्रोकैरियोटिक cell जो है इसमें cell एनवेलप होगा सबसे बाहर की साइड। अब यहां पर हम क्या बोल रहे हैं, cell मेम्ब्रेन या cell वॉल नहीं बोल रहे, cell एनवेलप, क्योंकि इसमें तीन लेयर्स होती हैं।
और वो तीनों लेयर्स मिलकर के cell एनवेलप कहलाती हैं। कौन कौन सी लेयर्स होंगी यहां पर? तीन लेयर्स होंगी जो टाइटली बाइंड करेंगी और आपका cell एनवेलप बनाएंगी। सबसे पहली जो लेयर है आउटर मोस्ट, इसे हम कहते हैं ग्लाइकोकैलिक्स। नाम में घुसो, ग्लाइको, ग्लाइको का मतलब क्या हुआ? ग्लाइको का मतलब हो गया कार्बोहाइड्रेट, एंड कैलिक्स का मतलब क्या हो गया? कैलिक्स मतलब हो गया आउटर कोट। तो सबसे बाहर के साइड है तो कैलिक्स तो हुई, एंड किस चीज की कैलिक्स है ये? कार्बोहाइड्रेट की बनी हुई कैलिक्स है। यानी आपका ये जो लेयर है ये आपकी स्पेशल शुगर्स से मिलकर बनी है। ये क्या करती है यूजुअली आपको, यानी बैक्टीरिया को डिफेंस प्रोवाइड करती है। समझ लीजिए बैक्टीरिया आपकी बॉडी के अंदर आ गया तो डिफरेंट शुगर देखकर वो जो है उस पर अटैक करने की स्ट्रेटजी बनाना स्टार्ट कर देता है, लेकिन अचानक से अटैक नहीं कर पाता if it is a new sugar, क्योंकि दुश्मन की स्ट्रेटजी समझने में भी तो वक्त चाहिए भाई। तो ये क्या करता है, एक आउटर कवर बनाता है जो कि बैक्टीरिया को प्रोटेक्ट कर रहा है अंदर की साइड। तो ये जो ग्लाइकोकैलिक्स है ये आपकी लूज पाई जा सकती है। जैसे ये अगर आपका बैक्टीरिया है, इसकी सेल मेम्ब्रेन cell वॉल है, तो इसके ऊपर ऐसी ढीली ढीली सी आपकी स्लाइमी गिलगिली सी चिपचिपी सी लेयर पाई जा सकती है, जिसे कहा जाता है स्लाइम लेयर, नाम ही है स्लाइमी। और ये अगर आपका बैक्टीरिया की सेल मेम्ब्रेन cell वॉल है, इसके ऊपर एकदम टफ आपका कैप्सूल बना हुआ है, तो इसे आप क्या बोलोगे? कैप्सूल ही बोल दोगे। तो अलग अलग प्रकार के आपके ग्लाइकोकैलिक्स जो है वो पाई जाती है। अगर लूज लूज है तो स्लाइम लेयर, अगर टफ है कैप्सूल जैसी तो आपका कैप्सूल इसे बोला जाएगा। बीच की जो लेयर है इसे कहेंगे cell वॉल, जो कि आपका cell की शेप डिटरमाइन करती है, क्योंकि it is very rigid in nature. Ambuja cement की बनी हुई है मैच्योरिटी के ऊपर, तो ये आपका cell की शेप को चेंज नहीं होने देती। अगर अर्ली cell वॉल है, नई नई बनी है, तो थोड़ी सी फ्लेक्सिबल होती है, ग्रोथ करने देती है cell को, लेकिन after maturity it is very rigid. Then है आपका plasma membrane which is selectively permeable. Plasma membrane मतलब सेल मेम्ब्रेन को ही बोलते हैं ना, प्लाज्मोलेमा बीसी का नाम है, कुछ भी लिखा आ जाए एक ही बात है। It is selectively permeable यानी ये कुछ चुनिंदा चीजों को ही अंदर आने देती है, ठीक है, यानी कुछ चीजों के लिए ही परमिएबल है। तो यहां पर अगर आप देखेंगे साइनोबैक्टीरिया में ये जो आपकी cell वॉल सेल मेम्ब्रेन है ये दो प्रकार से इनफोल्ड हो जाती है, यानी ये अगर आपकी cell वॉल है इसके अंदर की सेल मेम्ब्रेन ऐसे इनफोल्ड हो जाती है और क्या बनाती है, अलग अलग टाइप के स्ट्रक्चर बनाती है। अगर ये जो इनफोल्डिंग है, ये जो मेम्ब्रेन की इनफोल्डिंग है, अगर इसके ऊपर आपके पिगमेंट लगे हुए हैं, यानी कलर से रिलेटेड ये काम कर रही है, पिगमेंट लगे हुए हैं, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, क्रोमेटोफोर, ठीक है। यानी ये फोटोसिंथेसिस में काम करती है बैक्टीरिया के, क्योंकि यहां पर पिगमेंट अगर बाइंड है तो क्रोमा मतलब कलर, और कलर कौन प्रोवाइड करता है एक पर्टिकुलर cell को, पिगमेंट्स प्रोवाइड करते हैं। तो अगर ये पिगमेंट प्रेजेंट है यहां पर तो क्रोमेटोफोर बना लेगी इनफोल्डिंग, और अगर मीजोसोम बनाना चाहती है तो आपके अलग अलग शेप के मीजोसोम यहां पर बन सकते हैं। कैसे कैसे मीजोसोम यहां पर बन सकते हैं, वसाइकल लाइक यानी गोल गोल ये वाले वसाइकल, ट्यूब्यूल यानी आपके ट्यूबुलर ट्यूब जैसे, और आपके लैमेली यानी आपके इस हिसाब के।
ऐसी इनफोल्डिंग अगर आपकी पाई जाती है तो इसे क्या कहते हैं आप लोग, मीजोसोम कहते हैं। ठीक है, ये जो मीजोसोम होता है ये क्या करता है, आपका सरफेस एरिया बढ़ाता है बैक्टीरियल मेम्ब्रेन का, जिससे क्या होता है आपके काफी सारे इंपॉर्टेंट प्रोसेसेस में हेल्प मिलती है। ये जो सेल मेम्ब्रेन है नीचे सेल वॉल बनाने में भी हेल्प करती है, ये आपका डी एन ए रेप्लिकेशन में भी हेल्प करती है। डी एन ए रेप्लिकेट हो चुका है यानी डी एन ए की कॉपीज बन चुकी हैं तो उसे डॉटर सेल्स में भेजने में भी यानी डिस्ट्रीब्यूशन में भी हेल्प करती है, सिक्रीशन प्रोसेस में भी हेल्प करती है, क्योंकि मेम्ब्रेन है तो फ्लेक्सिबल है तो चीजें बाहर अंदर करने में भी इसका इंपॉर्टेंट रोल होगा। ऑलराइट, एंड रेस्पिरेशन में भी हेल्प करती है, यानी एम फॉर मीजोसोम, ये जो है मेरे भाई एम फॉर मीजोसोम, ये एम फॉर माइटोकॉन्ड्रिया का काम करती है इन बैक्टीरिया। बैक्टीरिया में माइटोकॉन्ड्रिया तो है नहीं क्योंकि कोई मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल नहीं है बैक्टीरिया में, लेकिन मीजोसोम किसका काम करता है, आपका माइटोकॉन्ड्रिया का काम करता है, माइटोकॉन्ड्रिया का काम करता है। ठीक है, तो फंक्शंस क्या क्या हुए देखिए, जो मैं आपको बता चुका हूं वही सारे फंक्शन है। आपका सेल मेम्ब्रेन है, फटाफट सेल वॉल पास पास बनाने में हेल्प करेगी, ये बात हो चुकी थी। सेल डिवीजन में हेल्प करेगी, यानी आपका डी एन ए रेप्लिकेट कर रही है पहले तो, और उसके बाद इसे डॉटर सेल्स में बांट रही है। रेस्पिरेशन, क्योंकि सरफेस एरिया बढ़ चुका है तो रेस्पिरेशन में हेल्प करेगी और सिक्रीशन में हेल्प करेगी, यानी चीजों के आदान प्रदान में हेल्प करेगी। ये आपका मीजोसोम का काम है। अगर आप देखें कि बैक्टीरिया जो है वो मोटाइल है, यानी उसके अंदर क्या पाया जाएगा, फ्लैजेला पाया जाएगा। और अगर बैक्टीरिया नॉन मोटाइल है तो उसके अंदर फ्लैजेला नहीं भी पाया जाएगा। फ्लैजेला के आपके तीन पार्ट हैं। फिलामेंट जो आपको ऊपर दिखता है चोटी जैसा, that is filament. अगर हम यहां पर बना लें तो ये आपकी मेम्ब्रेन है, मेम्ब्रेन आपकी क्या करेगी, इलोंगेट होगी, क्योंकि सेल वॉल तो आपकी रिजिड होती है तो सेल वॉल आपकी बाहर की साइड पाई जाएगी, सेल मेम्ब्रेन आपकी इलोंगेट होगी। तो यहां पे if you will be making three different parts, तो सबसे ऊपर वाला जो पार्ट है that is filament, ये आपका लंबा है चोटी जैसा। Then आपका यहां पर है हुक जो कि जोड़ेगा आपके फिलामेंट को नीचे वाले अटैचमेंट से, एंड ये जो नीचे वाला अटैचमेंट है बेस के ऊपर, इसे हम क्या कहते हैं प्यार से, इसे हम कहते हैं बेसल बॉडी, इसे हम कहते हैं बेसल बॉडी। ठीक है, तो यहां पर देखिए क्या हुआ दोस्त, यहां पर आपकी बेसल बॉडी है, जैसे आपके बाल है ना, एड में आपके बाल दिखाए जाते हैं कि आपका बाल ऊपर से तो पतला है, नीचे उसकी रूट जो है ना वो गोल मटोल होती है, अदरवाइज सिर से सीधे बाल निकल जाएंगे ना, नीचे कुछ तो चाहिए अटैचमेंट के लिए, उसे अटकाने के लिए। तो ऐसे ही फ्लैजेला को नीचे अटकाने के लिए क्या चाहिए आपको, यहां पर बेसल बॉडी चाहिए। तो बेसल बॉडी है, ऊपर आपका क्या है, फिलामेंट है, और बीच में ये जो फिलामेंट और बेसल बॉडी को अटैच करने वाला इलाका है, इसे हम क्या कहते हैं, हुक बोलते हैं।
ठीक है, हुक बोलते हैं। ये जो बेसल बॉडी है कौन बनाते हैं? यूजुअली हम जो बात कर रहे थे अगर यूकैरियोटिक cell के अंदर सेंट्रियोल लाइक स्ट्रक्चर्स आपके बेसल बॉडी बनाते हैं, सेंट्रियोल जो एनिमल सेल्स में पाए जा रहे थे, राइट। एंड ये जो आपका फिलामेंट है, ये जो फ्लैजेला है, सिलिया और फ्लैजेला, इसका आप स्ट्रक्चर अभी पढ़ेंगे आगे in coming slides, right. So this is more और less the organisation of a typical prokaryotic cell. कुछ और चीजें बचती हैं, जैसे आपका फ्लैजेला जो है ये तो लोकोमोशन में हेल्प करेगा, यानी मूवमेंट में हेल्प करेगा, एक बैक्टीरिया को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा सकता है। लेकिन बैक्टीरिया के सरफेस पर कुछ और चीजें भी पाई जाती हैं, जैसे कि आपका पिलाए। पिलाए एक स्पेशल स्ट्रक्चर है जो कि पिलिन नाम के प्रोटीन से बना होता है, ठीक है। और ये एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जो दो बैक्टीरियाज को साथ में कनेक्ट करता है, और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जो है, जो ग्राम स्टेन को नहीं ले पाते, उनके अंदर ये पाया जाता है। Just for reference, let's say एक ये बैक्टीरिया है और एक ये बैक्टीरिया है, इन दोनों के बीच में ट्यूबुलर स्ट्रक्चर यानी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर पाया जाएगा, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पिलाए, और इसे जो है सेक्स पाइलस भी कहते हैं। एक बार बैक्टीरिया ने अपने मम्मी पापा से पूछा, मम्मी मम्मी क्या मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकता हूं? पापा पापा क्या मैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकता हूं? तो मम्मी पापा अब सोचे यार इसके पास तो कोई गैमीट बनाने की क्षमता है नहीं, है ना, इसके पास तो कोई फर्टिलाइजेशन की पावर है नहीं, तो इसको क्या करते हैं, बेवकूफ बना देते हैं। यहां पर कुछ ऐसे बैक्टीरियम्स होते हैं जिनमें फर्टिलिटी प्लाज्मिड पाया जाता है। प्लाज्मिड जो कि आपका मेन जेनेटिक मटेरियल के अलावा प्रेजेंट होता है, तो ये मेन जेनेटिक मटेरियल है न्यूक्लियोइड, इसके अलावा यहां पर क्या पाया जा रहा है, आपका फर्टिलिटी प्लाज्मिड पाया जा रहा है, तो इसे एफ पॉजिटिव बैक्टीरिया बोल दिया। और फर्टिलिटी प्लाज्मिड अगर नहीं है तो इसे एफ नेगेटिव बैक्टीरिया बोल दिया। अब क्या होगा दोस्त, अब ये जो आपका एक स्ट्रैंड है इस फर्टिलिटी प्लाज्मिड का, यहां पर चला जाएगा। अगर आप देखोगे एक स्ट्रैंड यहां पर पहुंच गया तो एक स्ट्रैंड यहां बचा, एक स्ट्रैंड अपने आप को रेप्लिकेट करके दूसरा स्ट्रैंड तैयार कर सकता है, तो यहां भी दो स्ट्रैंड हो गए, और एक स्ट्रैंड अपने आप को रेप्लिकेट करके दूसरा स्ट्रैंड तैयार कर सकता है, ये भी आपके दो स्ट्रैंड हो गए, ये भी एफ पॉजिटिव बन गया। तो there is a different type of genetic material transfer from one bacteria to another bacteria through sex pilus. इसे बैक्टीरिया के मम्मी पापा ने क्या बोल दिया, अरे बेटा ये जो आप अभी जो कर रहे हो ना डी एन ए ट्रांसफर, यही तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। तो बोलता है अच्छा अच्छा वेरी गुड, हमें भी बहुत अच्छे कैरेक्टर्स हैं इसका मतलब। तो इसको बेवकूफ बनाया गया भाई, है ना। It is not a real type of sexual reproduction because you basically know that there is no gamete formation, there is no gamete fusion, there is no embryogenesis. So ultimately this is not real sexual reproduction, but bacteria का मन बहलाने के लिए बोल दिया भाई आप में primitive type of sexual reproduction है, है ना। मतलब जैसे एक बच्चा होता है ना, तो बेइज्जती होने लगती है उसकी जब कि अरे तो पढ़ नहीं रहा, इसके नंबर नहीं आ रहे, तो मम्मी पापा कई बार ना उसको बेचारे को कंसोल करने के लिए ये बोलते हैं कि ये तो बुद्धिमान है, बस ये पढ़ता नहीं है, है ना, यानी बेइज्जती नहीं कर रहे, पीछे से प्रोटेक्ट कर रहे हैं एक ऐसी बात बोलकर जो शायद सच हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। सिमिलरली यहां पर भी बैक्टीरिया को बचाया जा रहा है कि हाँ भाई ये जो आप कर रहे हो ना यही तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है जिससे इसका मन खुश हो जाए, हाँ भाई चलो ठीक है भाई, दुनियादारी इतनी खराब है नहीं, ठीक है। तो पिलाए नाम के स्ट्रक्चर पाए जा सकते हैं कुछ बैक्टीरिया में, खासकर ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में। एंड फिम्ब्रे नाम के स्ट्रक्चर है, फिम्ब्रे नाम के जो स्ट्रक्चर्स हैं ये अटैच करते हैं बैक्टीरिया को टू अ सबस्ट्रेटम, ठीक है। तो ये ब्रिजल लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि आपके अटैच करते हैं या एनकरेज करते हैं एक बैक्टीरिया को to different type of thing. अगर कोई हमारे अंदर बीमारी फैला रहा है तो हमारे टिश्यूज पे चिपकने में हेल्प करेंगे, अगर कोई आपका समुद्र के किनारे बैठा है तो उसे पत्थर पे चिपकने में हेल्प करेंगे एंड सो ऑन। तो फिम्ब्रे और पिलाए इन दोनों का लोकोमोशन में कोई रोल नहीं है, मूवमेंट में कोई रोल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ रोल है अपने अपने कामों में। इसका बैक्टीरिया को सबस्ट्रेटम में चिपकाने में, उसका बैक्टीरिया को आपका क्या करने में, पिलाए का सेक्सुअल कंजुगेशन कराने में, ठीक है। अब देखिए राइबोसोम्स जो हैं, है ना, पहले राइबोसोम का बेसिक जान लेते हैं। राइबोसोम जो है, देखो यहां पर क्या हुआ, आपका एक वर्ड आया राइबो एंड सोम, ठीक है। सोम का मतलब क्या होता है या सोमा का मतलब क्या होता है, बॉडी, ठीक है। एंड राइबो जो है ये आपका कहां से वर्ड आया हुआ है, आर आर एन ए से, यानी राइबोसोमल आर एन ए से। यानी ऐसा आर एन ए जो कि राइबोसोम का स्ट्रक्चर बनाता है वो आर एन ए प्रोटीन के साथ मिल जाएगा और क्या बना लेगा, राइबोसोम बना लेगा। यानी राइबोसोम क्या है, नाम ही राइबोसोम है, तो राइबोसोमल आर एन ए यानी R R N A plus different proteins is called as ribosome. Structure इसका पंद्रह से बीस नैनोमीटर है, जो बहुत कम है क्योंकि हम माइक्रोमीटर में बात कर रहे थे अभी। नैनोमीटर मतलब ten raise to the power minus nine metre, इतना छोटा है कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी की डिस्कवरी के बाद इसको देखा जा सका, ठीक है। और फंक्शन अगर आप बात करें तो आपके ये जो राइबोसोम्स है इन्हें क्या कहा जाता है, प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है, क्योंकि प्रोटीन बनाते हैं, क्योंकि प्रोटीन बनाने का जो प्रोसेस है ट्रांसलेशन, वो आपका इस राइबोसोम के ऊपर ही एग्जीक्यूट हो सकता है। अगर आप देखेंगे तो डिफरेंट टाइप के राइबोसोम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। प्रोकैरियोट की अगर आप बात करें तो seventy S type of ribosome है। याद करने की एक ट्रिक है, सेवन जो है वो ऑड नंबर है, तो ये किन यूनिट से मिलकर बना रहेगा, fifty S five odd number plus thirty S three odd number. और यूकैरियोट के अंदर जो राइबोसोम होता है साइटोप्लाज्म में वो आपका क्या है, eighty S, eight is an even number, तो ये किससे मिलकर बना होगा, sixty S six is an even number and forty S four is an even number. इनको नॉर्मली प्लस नहीं करना होता, आपको ऐसा नहीं बोलना अरे सर फिफ्टी प्लस थर्टी तो एट्टी हो गया, सिक्सटी प्लस फोर्टी तो हंड्रेड हो गया। This is not average sum, this is sedimentation coefficient. एक यूनिट है जिसका नाम है स्वेदबर्ग यूनिट, जो कि आपको बताती है कि एक पर्टिकुलर चीज कितनी सेडिमेंट होगी, राइट।
जैसे कि समझ लो एक दोस्त है, वो डूब रहा है, है ना, तो उसको तैरना नहीं आता, तो वो डूबने में कितनी मिनट लगा रहा है, दो मिनट, है ना। और दूसरा दोस्त है वो भी डूब रहा है, वो डूबने में कितनी मिनट लगा रहा है, आपकी दो मिनट। लेकिन अब अगर दोनों साथ डूब रहे हैं तो एक दूसरे का हाथ पकड़ के थोड़ा थोड़ा कुछ कोशिश करेंगे ना, तो वो थोड़ा हो सकता है लंबा टाइम काट दें। वो अगर दोनों मिल जाए तो हो सकता है ढाई मिनट तक सर्वाइव कर दे। दोनों को अगर साथ डुबाओगे तो दो दो मिनट में डूब रहे थे, है ना, लेकिन दोनों अगर साथ जा रहे हैं तो हो सकता है ढाई तीन मिनट तक वो एक कोशिश करे। तो एवरेज सम चार मिनट तो नहीं आएगा ना बैठ के, क्या भाई दो मिनट तुम्हारे दो मिनट मेरे, चलो चार मिनट में ही डूबेंगे भाई, चार मिनट काटने हैं, थ्रेशोल्ड मिला है हमें। नहीं भाई, जितनी कोशिश करेंगे उसमें एक कोऑपरेटिव इफेक्ट आएगा ना दोनों का। तो सिमिलरली यहां पर फिफ्टी जो है उसका सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट, let's say अगर यहां पर हम एक टेस्ट ट्यूब बनाते हैं तो फिफ्टी जो है उसका सेडिमेंटेशन कहीं यहां पे आता है, थोड़ा भारी है क्योंकि फिफ्टी, थर्टी का कहीं यहीं पे आता है, तो फिफ्टी प्लस थर्टी कितना होना चाहिए था, एट्टी। बट जब ये साथ में आए ना तो इनका एट्टी लेवल तक तो नहीं गया, बट सेवेंटी लेवल तक चला गया सेडिमेंटेशन कोफिशिएंट, कोऑपरेटिव इफेक्ट आ गया ना, राइट। तो that is seventy. सम नहीं करना है, प्लस नहीं करने बैठ जाना, ठीक है, that is the thing. Inclusion bodies prokaryote के अंदर अब ऑर्गेनेल्स तो होती नहीं है बहुत ज्यादा मेम्ब्रेन बाउंड, तो इंक्लूजन बॉडीज होती हैं, यानी मिलती जुलती चीजें आसपास आ जाती हैं और मिल करके एक गोला बना लेती हैं। जैसे ग्रेन्यूल्स आ गए, सारे के सारे ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स एक साथ आ गए, अरे ग्लाइकोजन भैया इधर आ जाओ इधर आ जाओ, मिलके एक क्या बना लेते हैं, स्ट्रक्चर सा बना लेते हैं। सारा ग्लाइकोजन एक जगह इकट्ठा कर देते हैं, उसे हम बोल देंगे ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल, ठीक है, उसे हम बोल देंगे ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल। सारे फॉस्फेट मॉलिक्यूल एक साथ आ जाओ, बोल देंगे फॉस्फेट ग्रेन्यूल। सारे पिगमेंट एक साथ आ जाओ, बोल देंगे साइनोफाइशियन ग्रेन्यूल। और क्योंकि प्रोकैरियोटिक cell के अंदर पाई जाती है इंक्लूजन बॉडी, तो आपका मेम्ब्रेन होने का तो चांस ही नहीं है, तो they are not bound by any kind of membrane. अब ये जो राइबोसोम जो हमने देखे थे, ये आपके आर एन ए को प्रोटीन में कन्वर्ट करते हैं, है ना, डी एन ए से आर एन ए बनता है, आर एन ए से प्रोटीन बनता है। तो ये जो आपका बेसिक एम आर एन ए है, इस एम आर एन ए के ऊपर क्या करेंगे, राइबोसोम बाइंड कर लेंगे। दो यूनिट होती है राइबोसोम की, जैसे अगर सेवेंटी एस है तो फिफ्टी एस और थर्टी एस, तो आपकी बड़ी वाली फिफ्टी एस, छोटी वाली थर्टी एस। ये आपके मल्टीपल राइबोसोम जब एम आर एन ए से बाइंड कर गए, जैसे एक धागे पर मल्टीपल मोती बाइंड करते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, पॉलीराइबोसोम। मल्टीपल राइबोसोम हो गए ना, इसे हम पॉलीसोम भी कह सकते हैं। ये स्ट्रक्चर आपका कन्वर्ट करता है आपके आर एन ए को किस चीज के अंदर, प्रोटीन के अंदर। अब ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आता है, इंक्लूजन बॉडी के बाद यहीं से क्वेश्चन आता है। गैस वैक्यूल जो है ये आपके blue green and purple and green photosynthetic bacteria में पाया जाता है, और नाम ही है गैस वैक्यूल, तो गैस जो है बायंसी प्रोवाइड करेगी और चीजों को तैरने में मदद करेगी, as well as U V light से भी प्रोटेक्ट करती है वो इन बैक्टीरियाज को।
ठीक है, मेन पॉइंट आपका यही है कि पर्पल और आपका ग्रीन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में गैस वैक्यूल पाया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं भैया यूकैरियोटिक cell की। यू का मतलब है ट्रू यानी असली, कैरियन मतलब न्यूक्लियस, यानी वेल डिफाइंड न्यूक्लियस यहां मिलेगा, न्यूक्लियर एनवेलप यहां पर देखने को मिलेगी। तो यूकैरियोटिक cell जो है इसमें सारे के सारे किंगडम के मेंबर्स आते हैं एक्सेप्ट मोनेरा, यानी चाहे प्रोटिस्टा हो, फंगस हो, प्लांट हो, एनिमल हो, सारे के सारे यहां पर देखने को मिलते हैं। एंड यहां मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स हैं, तो काफी कंपार्टमेंटलाइजेशन है। बैक्टीरिया के अंदर क्या था, एक बड़ी मेम्ब्रेन थी सेल मेम्ब्रेन, उसके अंदर सारा सामान खुला पड़ा हुआ है। अब क्या है, एक बड़ी मेम्ब्रेन है सेल मेम्ब्रेन, उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया में छोटी मेम्ब्रेन, क्लोरोप्लास्ट में छोटी मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस में छोटी मेम्ब्रेन, पेरोक्सिसोम में छोटी membrane, endoplasmic reticulum, Golgi complex and so on. There are different membrane bound organelle, तो सबके अपने अपने चैम्बर बने हुए हैं। समझ लो कि एक ऑफिस है, है ना, एक छोटा सा स्टार्टअप है जिसने अभी जस्ट काम स्टार्ट किया है, तो वो शेयरिंग स्पेस में बैठे हुए थे, सब खुले बैठे हुए थे, फाउंडर भी वहीं बैठे हैं, को फाउंडर भी वहीं बैठे हैं, आपके सी एक्स ओज भी वहीं बैठे हैं, आपके एम्प्लॉयज भी वहीं बैठे हैं, सब एक जगह बैठे हैं। बट कंपनी बड़ी हो गई, एक फंड क्रैक हुआ या फिर बहुत अच्छा रेवेन्यू कर दिया, अब सी ई ओ का अलग कमरा है, आपका कैबिन है, आपके सी एफ ओ का अलग कमरा है, सी ओ ओ का अलग कैमरा है, कमरा है एंड सो ऑन। एंड कुछ लोग आपके ओपन स्पेस में बैठे हुए हैं, जैसे राइबोसोम वगैरह है, तो वो खुले ही पड़े रहते हैं, राइट। और कोई मीटिंग है तो किसी और के अंदर जा सकते हैं, जैसे राइबोसोम कई बार आपका क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर पाया जाता है, तो वहां भी जा सकता है मीटिंग वीटिंग के लिए। तो कंपार्टमेंटलाइजेशन यहां पर देखने को मिलती है। अब ये कंपार्टमेंटलाइजेशन is very important और एक एक ऑर्गेनेल को समझना is very important. सबसे पहले शुरुआत करेंगे सेल मेम्ब्रेन से। सेल मेम्ब्रेन जो है ये आपकी सिलेक्टिवली परमिएबल होती है। अभी हमने देखा था बैक्टीरिया में सेल मेम्ब्रेन लगभग आपकी हर ऑर्गेनिज्म के अंदर सेम तरीके की ही पाई जाएगी। इसमें आपके लिपिड होंगे, इसमें आपके प्रोटीन होंगे, इसमें आपके थोड़े बहुत कार्बोहाइड्रेट होंगे, that's it. ठीक है, तो सिलेक्टिवली परमिएबल होती है। तो फंक्शन क्या है इसका भैया, अगर कोई पोलर मॉलिक्यूल है, है ना, तो उसको फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन कराना पड़ेगा। यानी ये अगर आपकी मेम्ब्रेन है और कोई मॉलिक्यूल यहां से पास नहीं हो सकता, है ना, डायरेक्टली मेम्ब्रेन से पास नहीं हो सकता, तो इसको हम क्या करेंगे, एक प्रोटीन टनल के थ्रू पास करा देंगे। That is facilitated diffusion. आपने फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी है, टनल प्रोवाइड कर दिया है। जो आपका वाटर है ये नॉर्मली अगर आपका पास हो सकता है तो वाटर की डिफ्यूजन को आप क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं, ये बात सबको पता है। न्यूट्रल जो सॉल्यूट है, अब न्यूट्रल चीज तो डायरेक्टली पास हो जाएगी मेम्ब्रेन से, डायरेक्टली डिफ्यूजन से क्या हो सकती है, न्यूट्रल सॉल्यूट आपके पास कर सकते हैं। पोलर मॉलिक्यूल्स डायरेक्टली पास नहीं कर सकते, तो इनको फैसिलिटी की जरूरत पड़ती है। ठीक है, अगर आप देखेंगे तो आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट भी होता है। एक्टिव मतलब यहां पर ए टी पी लगेगी, आपको एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी, जैसे सोडियम पोटेशियम पंप। पंप जहां पर वर्ड आ जाए समझ लेना आप एनर्जी लगा रहे हो जेब से।
Let's say this is a membrane, यहां पर आपके चार मॉलिक्यूल्स हैं किसी चीज के, एंड यहां पर एक मॉलिक्यूल है। नेचर क्या कहता है, दुनिया क्या कहती है कि things should move from high concentration to lower concentration. But हमारे यहां पे क्या करना है, हमें इस एक मॉलिक्यूल को भी यहां भेजना है। अगर यहां से यहां चीजें जाएंगी तो नेचर के रूल के साथ साथ चीजें चल रही हैं तो फ्री में जाएंगी। एक मॉलिक्यूल को अगर यहां भेजना है तो जोर लगाना पड़ेगा, अरे भाई तू भी भाग वहां पे, तो यहां पे क्या लगेगी आपकी ए टी पी लगेगी, यानी एक्टिव प्रोसेस आपका हो जाएगा। ऐसे प्रोसेस को हम एक्टिव प्रोसेस बोलते हैं और पंप शब्द का इस्तेमाल वहां पर हम लोग करते हैं। सेल मेम्ब्रेन की कॉम्पोजिशन क्या होती है, बनेगा कैसे आपका सेल मेम्ब्रेन? आपका लिपिड बाय लेयर से बनेगा, ठीक है। और मेन जो लिपिड रहेगा वो आपका कैसा रहेगा, you know आपका फॉस्फोग्लिसराइड रहेगा, यानी फॉस्फेट कंटेन करेगा। एनिमल की जो सेल मेम्ब्रेन है इसमें कोलेस्ट्रॉल भी देखने को मिल सकता है। ये मैं आपको बना के दिखाऊंगा अभी जस्ट, है ना। तो लिपिड के आपके दो पार्ट्स होते हैं, एक तो आपका हेड और एक आपका टेल। तो ये हेड जो है ये फॉस्फेट कंटेन करता है, तो इसे पोलर हेड बोला क्योंकि ये चार्ज्ड है, और यहाँ हाइड्रोकार्बन की टेल बनती है तो ये नॉन पोलर होती है। तो आपको पता है cell के बाहर पानी है, तो पानी से इंटरेक्ट करने के लिए पोलर पार्ट आपको चाहिए, तो हेड बाहर की साइड रहेगा और नॉन पोलर जो पार्ट है वो अंदर की साइड रहेगा, ठीक है। लिपिड के अलावा क्या पाया जाता है मेम्ब्रेन के अंदर? प्रोटीन पाया जाता है, है ना, और कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं। तो प्रोटीन जो है दो प्रकार के हैं, एक तो इंटीग्रल एकदम अटैच है लिपिड के अंदर फंसे हुए हैं, एक पेरिफेरल जो सरफेस के ऊपर है, ठीक है। This is the thing. अब एक बार थोड़ा इसको समझ लेते हैं and after that we will be proceeding further. अब देखिए मेम्ब्रेन जो है वो ऐसी है, लिपिड की दो लेयर्स हैं, बाय लेयर है ना। तो यहां पर आपका पोलर हेड एंड यहां पर tails, polar head tails, polar head tails, polar head hydrocarbon tails, polar head hydrocarbon tails. बीच में क्या डाल देते हैं, एक इंटीग्रल प्रोटीन डाल देते हैं बड़ा सा। ये एक ऐसा प्रोटीन है जो मेम्ब्रेन के बीच में फंसा हुआ है तो ये आसानी से निकलेगा नहीं, ठीक है। Polar head hydrocarbon tail, polar head hydrocarbon tail, बीच में एक और आपका प्रोटीन बना देते हैं जो कि आपका इंटीग्रल है, फंसा हुआ है, ठीक है। पोलर हेड हाइड्रोकार्बन टेल, यहां पर टेल बना दी। अब पोलर हेड जो था ये बाहर की साइड क्यों है, अंदर की साइड क्यों नहीं है? क्योंकि आपका cell जो है, सेल मेम्ब्रेन जो है, इसके बाहर क्या पाया जा रहा है, पानी पाया जा रहा है। सिमिलरली ये जो cell है इसके अंदर भी क्या पाया जाएगा, पानी पाया जाएगा। तो अंदर की साइड भी क्या है आपका, ये वाला जो हेड है ये आप पानी की तरफ बना रहे हो, है ना, अंदर भी पानी पाया जा रहा है। और ये टेल जो है ये पानी से डरती है because they are hydrophobic, क्योंकि नॉन पोलर है। नॉन पोलर क्यों है? क्योंकि हाइड्रोजन और कार्बन की बनी हुई है, they are hydrocarbon tails, और हाइड्रोजन और कार्बन में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा नहीं होता, तो एकदम ही नॉन पोलर होते हैं, इनमें चार्ज का फर्क नहीं होता। ये जो आपका प्रोटीन है इसे टनल प्रोटीन या ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन बोलते हैं, क्योंकि आपका एकदम गड़ा हुआ है और ये किसी भी मैटर को एक दिशा से दूसरी दिशा में, यानी मेम्ब्रेन की एक साइड से दूसरी साइड में फेंक सकता है, पूरा पूरा इसके पास कंट्रोल होता है।
ये जो प्रोटीन है ये भी आपका इंटीग्रल प्रोटीन है, क्योंकि ये भी आपका फंसा हुआ है मेम्ब्रेन के अंदर। लेकिन कुछ प्रोटीन्स ऐसे होते हैं जो बाहर की साइड पाए जाते हैं, इन्हें क्या कहा जाता है? पेरीफेरल प्रोटीन कहा जाता है। ये आपका पेरीफेरी पे देखने को मिलेंगे, ये क्या कहा जाता है इन्हें? पेरीफेरल प्रोटीन कहा जाता है। ठीक है, अब यहां पर क्या है, ये जो लिपिड है ये हो गया लिपिड की एक लेयर, लिपिड की दो लेयर, इसे कहते हैं हम लोग बाय लेयर, जो कि फ्लेक्सिबल रहती है। एंड प्रोटीन आपका यहां पर प्रेजेंट है जो कि छिड़का हुआ है एक तरीके से, तो इसे हम क्या कहते हैं? Fluid mosaic model of plasma membrane. Lipid आपकी फ्लूइड है जो cell को बड़ा कर सकती है, छोटा कर सकती है, सिक्रीशन प्रोसेस में हेल्प कर सकती है, किसी चीज को अंदर ला सकती है यानी एंडोसाइटोसिस कर सकती है, किसी चीज को बाहर भेज सकती है यानी एक्सोसाइटोसिस कर सकती है, cell की ग्रोथ में हेल्प कर सकती है क्योंकि फ्लेक्सिबल है। और प्रोटीन छिड़के हुए हैं यानी मोज़ेक है, जैसे आप हलवा बनाते हो किशमिश छिड़क दी, तो ऐसा थोड़ी कि किशमिश यहाँ लगाएंगे, वहां लगाएंगे, यहाँ लगाएंगे, मास्टर शेफ थोड़ी चल रहा है भाई की डिजाइन भी बनाना है, हम लोग तो छिड़क देते हैं ऐसे नॉर्मली, ऐसे प्रोटीन छिड़के हुए होते हैं। अब लिपिड हो गया, प्रोटीन हो गया, इसके बाद आता है कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट आपके यहाँ पर लगे रहते हैं लिपिड के साथ, तो ये क्या बना देते हैं? ग्लाइको, ग्लाइको मतलब carbohydrate, lipid, glycolipid. And protein के साथ भी लगे रह सकते हैं कार्बोहाइड्रेट, ये क्या बना देंगे आपके? ग्लाइको प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन है ना, ग्लाइकोलिपिड, ग्लाइकोप्रोटीन। इनकी खास बात क्या है, सिर्फ और सिर्फ आउटर स्ट्रक्चर पे ही पाए जाएंगे और कहीं नहीं, सिर्फ और सिर्फ आउटर साइड पे, इनर साइड पे नहीं। This makes the membrane asymmetric. कुछ चीजें हैं जो सिर्फ बाहर की साइड पाई जा रही हैं, not on inside, तो एसिमेट्रिक मेम्ब्रेन इसे कहा जाता है। अब कोई चीज है जो नॉर्मली ट्रांसफर कर सकती है, जैसा हमने बताया था कि आपका वाटर मॉलिक्यूल है कोई, है ना, समझ लो भाई पास करना चाहता है, कर जाएगा, कोई न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, है ना, और अगर कोई मॉलिक्यूल है जिसको तकलीफ हो रही है पास होने में, वो यहां से हो जाएगा। इसको हेल्प करने के लिए हमारे पास प्रोटीन है, ये इसको ट्रांसफर करने में हेल्प कर देगा। अब देखो भैया मेम्ब्रेन काम किसके साथ ही है, है ना, तो नाइनटीन सेवेंटी टू में एक मॉडल दिया गया बाय सिंगर एंड निकोलसन, जिसको बोले हम fluid mosaic model of plasma membrane. Fluid मतलब लिपिड, मोज़ेक मतलब आपके प्रोटीन, ठीक है। तो यहां पर क्या बोला, क्वासी फ्लूइड नेचर है लिपिड का, है ना, जो लेटरल मूवमेंट करा सकता है प्रोटीन का इन the overall bilayer, इसे फ्लूइडिटी कहते हैं। यानी दो प्रकार की मूवमेंट हो सकती है आपकी यहां पर इस मेम्ब्रेन के अंदर। पहली जो है इसे हम कहते हैं लेटरल मूवमेंट, दूसरी मूवमेंट जो है इसे हम कहते हैं flip flop movement. Lateral movement का क्या मतलब है, क्या ये लिपिड यहां से यहां जा सकता है? जा सकता है, फ्लेक्सिबल है ना। क्या ये लिपिड यहां से यहां जा सकता है? जा सकता है, that is lateral movement. क्या ये लिपिड अगर हिलेगा तो ये प्रोटीन थोड़ा सा इस साइड खिसक सकता है? बिल्कुल खिसक सकता है। तो लेटरल मूवमेंट जो है ये कौन दिखा सकते हैं? आपके लिपिड भी दिखा सकते हैं एंड लिपिड के साथ साथ आपके प्रोटीन भी दिखा सकते हैं। फ्लिप फ्लॉप मतलब इस लीफलेट से इस लीफलेट में क्या लिपिड जा सकता है? एकदम ओकेजनली जा सकता है भाई, कभी कभी, once in a blue moon, एकदम ओकेजनली।
शादी ब्याह बर्थडे पार्टी के दिनों में ही, नॉर्मली नहीं जा सकता। लेकिन अगर आप बोलोगे कि क्या प्रोटीन इस जगह से इस जगह जा सकता है, कभी भी नहीं। तो ये आपका सिर्फ लिपिड में हो सकता है, फ्लिप फ्लॉप प्रोटीन के अंदर नहीं हो सकता। ठीक है, तो इसीलिए बोला गया है कि लिपिड आपका हेल्प करता है चीजों को फ्लो करने में, इसे हम फ्लूइडिटी की पावर कहते हैं। ठीक है, अब फ्लूइड नेचर जो है लिपिड का है, किस किस चीज में हेल्प करेगा? फ्लूइड है, फ्लेक्सिबल है तो cell ग्रो करेगा, सिक्रीट करेगा, चीजों को बाहर भेज पाएगा वेसाइकल बना करके, एंडोसाइटोसिस चीजों को अंदर ले पाएगा, सेल डिवीजन अगर फ्लेक्सिबल हुआ तो cell क्वेंच होकर के दो टुकड़ों में टूटेगा, इंटरसेलुलर जंक्शन, एक cell है नॉर्मल प्रेजेंट है, दूसरा cell नॉर्मल प्रेजेंट है, आसपास आकर के एक दूसरे से गुथ जाएंगे, वो जंक्शंस भी जो बनेंगे वो आपके ग्रोथ की वजह से ही बनेंगे। ठीक है, चलो तो I guess this is clear. आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा और डिस्कशन करते हैं I guess अब cell वॉल के बारे में। cell वॉल किस किस चीज की बनी होती है? अगर आप देखोगे cell वॉल जो है एक नॉन लिविंग स्ट्रक्चर है और रिजिड स्ट्रक्चर है, अंबुजा सीमेंट का स्ट्रक्चर है। जब ये नई नई बनती है, यानी प्राइमरी cell वॉल है, तो इसमें ग्रोथ हो सकती है, यानी प्राइमरी cell वॉल है अगर तो इसमें ग्रोथ हो सकती है, है ना, ये यंग सेल्स में पाई जाती है। लेकिन जैसे जैसे cell मैच्योर होगा ये आपकी डेमिनिश हो जाएगी, यानी ये क्या करेगी, सेकेंडरी cell वॉल को जन्म दे देगी, और सेकेंडरी वॉल जो है अंदर की साइड बनेगी एंड ये आपकी do not grow, it do not grow, ये आपकी क्या रहेगी, मैच्योर हो जाएगी। जैसे ये एक cell था जिसके ऊपर आपकी ये सेल मेम्ब्रेन एंड ये प्राइमरी cell वॉल, तो यहां पर अगर आप देखोगे तो ये आपकी सेल मेम्ब्रेन है, ये आपकी प्राइमरी cell वॉल जो कटने लग पड़ी है, डेमिनिश होने लग पड़ी है, एंड इसके साथ आपकी अंदर की साइड आ जाएगी क्या, आपकी सेकेंडरी cell वॉल, अंदर की साइड आ जाएगी आपकी सेकेंडरी cell वॉल। ये आपका सीन है। अगर आप देखेंगे cell वॉल अलग अलग प्लांट्स में किस चीज की बनी हुई है, अगर आप बैक्टीरिया की बात करते हो पेप्टिडोग्लाइकन की बनी हुई है, फंगस की बात करते हो काइटिन की बनी हुई है, अगर आप एल्गी की बात करते हो तो आपका सेल्यूलोज की तो है ही हर प्लांट में, इसके साथ गैलेक्टेंस यानी गैलेक्टोज, मैनन्स यानी मैनोज एंड कैल्शियम कार्बोनेट जैसे मिनरल्स भी पाए जाते हैं। और अगर आप प्लांट की बात करते हो तो सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज एंड पेक्टोज पाए जाते हैं with some sort of proteins sometimes. Main जो है आपका सेल्यूलोज, हेमीसेल्यूलोज, पेक्टोज ही है। And in case of algae it is cellulose, galactans, mannans, calcium carbonate कई बार ऐड किया जा सकता है। यह सवाल आपका पीवाईक्यू में पूछा जाता है, इसीलिए एक बार स्टार लगा दिया, दूसरी बार भी लगा देते हैं। ठीक है, अब देखिए फंक्शंस ऑफ cell वॉल क्या है, cell को शेप देता है, क्योंकि रिजिड है तो cell को शेप प्रोवाइड करेगा। आउटर लेयर है, यहां पर तो ग्लाइकोकैलिक्स है नहीं यूकैरियोट के अंदर, सेल मेम्ब्रेन है, ऊपर cell वॉल है, तो आउटर मोस्ट लेयर है तो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा। सेल टू सेल इंटरेक्शन, दो cell है तो सबसे आउटर मोस्ट लेयर से ही तो जुड़ेंगे ना एक दूसरे से, भाई अगर मेरा कोई पुराना दोस्त मुझे मिला है तो हम गले लगाएंगे ना, तो भाई सीने से सीना टकराएगा ना भाई, जॉन सीना तभी तो बनेगा। लेकिन ऐसा थोड़ी है कि भाई एकदम आ, सीना फाड़ के एकदम फेफड़ा टकरा देंगे दोनों एक साथ, this is not possible. तो बाहर की जो लेयर है वही तो टकराएगी ना मेरे भाई। तो आउटर मोस्ट जो लेयर है this is cell wall. तो ultimately cell to cell interaction में cell वॉल cell वॉल पहले गले मिलेंगे ना, और एक आपका क्या बनेगा, कनेक्शन बनेगा। They provide a barrier to undesirable molecule. Outer layer है तो अगर कोई चीज हमें नहीं चाहिए तो वो अंदर नहीं पहुंचनी चाहिए, उसकी जिम्मेदारी भी यही उठाता है। मिडल लैमेला क्या है? ये आपका कैल्शियम पैक्टेट का बना हुआ लेयर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए ग्रीन से मार्क किया हुआ है। ये नेबरिंग सेल्स को पास पास लेकर के आता है, यानी let's say if this is a cell, तो ये क्या है आपकी अंदर की साइड सेल मेम्ब्रेन, बाहर की साइड cell वॉल, ये आपकी cell वॉल, अंदर की साइड सेल मेम्ब्रेन, इनके बीच में जो जंक्शन बनेगा, इनके बीच में जो ये जंक्शन बनेगा ना, ये भैया है हमारा कैल्शियम पैक्टेट का मिडल लैमेला। ठीक है, तो ये क्या है आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये क्या है आपका cell वॉल, ये क्या है आपका मिडल लैमेला, जो कि दो सेल्स को कनेक्ट करता है साथ में। ठीक है, अब देखो भैया सेल ऑर्गेनेल्स की बात करते हैं। सेल ऑर्गेनेल्स जो है ये आपका साइटोप्लाज्म में अलग अलग कंपार्टमेंट के फॉर्म में पाई जाती है। अब या तो काफी सेल ऑर्गेनेल में एक सिंगल मेम्ब्रेन हो सकती है, जैसे लाइसोसोम है सिंगल मेम्ब्रेन है, माइक्रोबॉडी है, है ना, जैसे कि आपका पेरोक्सिसोम हो गया माइक्रोबॉडी में एग्जांपल, है ना, गोल्जी कॉम्प्लेक्स है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, इन सब में क्या हुआ एक एक मेम्ब्रेन है। कोई मेम्ब्रेन नहीं है, ऐसी दो ऑर्गेनेल है, राइबोसोम जो कि आपका प्रोकैरियोट में भी पाई जा रही थी एंड यूकैरियोटिक सेल में भी पाई जा रही है क्योंकि ये एक यूनिवर्सल ऑर्गेनेल है, एंड सेंट्रियोल जो कि आपका सिर्फ और सिर्फ कहां पाई जा रही है, एनिमल सेल में पाई जा रही है, प्लांट में भी नहीं है ये, फंगस में भी नहीं है, सिर्फ एनिमल सेल्स में पाई जाती है। डबल मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस को अगर आप देखोगे तो आउटर और इनर एनवेलप है, माइटोकॉन्ड्रिया में आउटर इनर मेम्ब्रेन है, प्लास्टिड यानी आपका क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी आउटर इनर दो लेयर आपको देखने को मिल रही है। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम की अगर आप बात करें मेरे दोस्त, तो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम जो है ये आपका क्या रहेगा, ये आपका एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनेल्स है जो मिलजुल कर काम करती है। ठीक है, यानी कि कुछ ऐसी ऑर्गेनेल्स जिनके फंक्शंस कोऑर्डिनेटेड है, तो इसमें चार ऑर्गेनेल्स रहती हैं। ठीक है, सबसे पहले न्यूक्लियस के सबसे पास एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में दो पार्ट्स होते हैं बेसिकली आपके, एक आपका स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये स्मूथ क्यों दिखाई देता है क्योंकि इसके ऊपर राइबोसोम नहीं प्रेजेंट, और एक होता है आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये रफ क्यों दिखाई देता है क्योंकि इसके ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट है। अब राइबोसोम क्या है, प्रोटीन फैक्ट्री है, तो आपको अच्छे तरीके से पता है ये जो राइबोसोम है क्या बनाएगा, प्रोटीन बनाएगा। तो आर ई आर का काम क्या है, प्रोटीन बनाना, और एस ई आर का काम क्या है, एस फॉर स्टेरॉइड, और स्टेरॉइड क्या है, एक टाइप ऑफ लिपिड है, तो स्टेरॉइड और लिपिड बनाने का काम एस ई आर का है। यानी सबसे पहले एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में क्या होगा, प्रोटीन और लिपिड बनेंगे, फिर वो चले जाएंगे गोल्जी कॉम्प्लेक्स में। गोल्जी कॉम्प्लेक्स का काम क्या है, चीजों को पैक करना।
Plus G for Golgi and G for glycosylation, यानी इनके ऊपर कार्बोहाइड्रेट ऐड हो जाएंगे, टैग हो जाएंगे। भाई मैंने किताब लिखी, अभी जैसे मैंने एन सी ई आर टी पंच लिखी है, तो मैंने किताब लिखी, वो समझ लो है प्रोटीन। अब मैं उसे कहां भेजूंगा? वेयर हाउस में भेजूंगा, यानी गोल्जी कॉम्प्लेक्स में। गोल्जी कॉम्प्लेक्स में वो किताब पैक होगी, लेकिन क्या पैक होने से धर्म हो गया भाई? अगर तुमने ऑर्डर करी है वो किताब, तुम्हारे घर भी तो पहुंचनी चाहिए। तो आपने जो एड्रेस दिया है मुझे, उसको मैं टैग भी तो लगाऊंगा ना। तो मैं कार्बोहाइड्रेट के डिफरेंट मैंने क्या बना रखे हैं, टैग बना रखे हैं कि अगर मैंने छह कार्बोहाइड्रेट की ये यूनिट लगा दी और ऐसे ऐसे सीक्वेंस में अगर कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट है तो ये cell वॉल बनाने के लिए डिवोट हो जाएगा प्रोटीन। अगर मैंने तीन कार्बोहाइड्रेट का एक पर्टिकुलर सेट तैयार किया है तो ये आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में वापस चला जाएगा प्रोटीन, इसकी जरूरत एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में है। अगर मैंने सात कार्बोहाइड्रेट का एक पर्टिकुलर टैग बना रखा है तो ये न्यूक्लियस में चला जाएगा वापस प्रोटीन। अगर मैंने सोलह कार्बोहाइड्रेट का एक टैग बना रखा है तो इसे गोल्जी में ही रखना पड़ेगा मुझे। अगर मैंने सत्ताईस कार्बोहाइड्रेट का एक टैग बना रखा है तो वो सेल मेम्ब्रेन के पास चला जाएगा। ऐसे करके क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट का टैग लगता है, यानी ग्लाइकोप्रोटीन, प्रोटीन के ऊपर शुगर लग जाएगा ग्लाइकोप्रोटीन, लिपिड के ऊपर शुगर लग जाएगा ग्लाइकोलिपिड। तो ग्लाइकोसाइलेशन कहां होती है? गोल्जी कॉम्प्लेक्स में। G for Golgi, G for glycosylation, याद रखना। फिर लाइसोसोम में चीजें चली जाती हैं, जो काम की चीज है वो तो यूटिलाइज हो जाएंगी, जो काम की चीज नहीं है लाइसोसोम क्या करता है, उन्हें तोड़ देता है। लाइसोसोम एक खतरनाक ऑर्गेनेल है जिसको सुसाइडल बॉडी कहा जाता है, क्योंकि इसके अंदर सारे के सारे हाइड्रोलिटिक एंजाइम है। ये प्रोटीन को तोड़ सकता है, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ सकता है, लिपिड को तोड़ सकता है, न्यूक्लिक एसिड को तोड़ सकता है, इसके पास सब है। कार्बोहाइड्रेट तोड़ने के लिए इसके पास अमाइलेज है, प्रोटीन तोड़ने के लिए इसके पास प्रोटीएज है, then आपका लिपिड तोड़ने के लिए इसके पास लाइपेज है, न्यूक्लिक एसिड तोड़ने के लिए न्यूक्लिएज है, कुछ भी तोड़ सकता है। एंड then अगर कोई चीज टूटी फूटी हमें स्टोर रूम में रखनी है तो हमारा वैक्यूल है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्टोर रूम कहते हैं। ठीक है, तो स्टोर रूम आपका यहां पर हो गया। माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम यहां से रिलेटेड नहीं होते एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम से, सिर्फ चार ऑर्गेनेल आती है यहां पर, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्जी, फिर लाइसोसोम, फिर आपका वैक्यूल। ठीक है, तो बाकी सारी चीजों को यहां नहीं जोड़ा जाता, सिर्फ E R, G C, lysosome and vacuole, यही आपके एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में पाए जाते हैं। अब देखो भैया क्या हुआ एक टिपिकल cell के अंदर। ठीक है, यहां पर देखिए क्या हुआ। सबसे पहले आपका आया एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में मैंने क्या बताया था, इस पे राइबोसोम प्रेजेंट होंगे। ठीक है, और ये न्यूक्लियस के सबसे पास पाया जाएगा। जस्ट अगर आप देखें न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियस के सबसे पास क्या है आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, उसके बाद आपकी गोल्जी है। ठीक है, तो ये प्रेजेंट भी आपके सीक्वेंस में ही है। तो ये क्या करता है, rough endoplasmic reticulum protein synthesis करता है और उसको सिक्रीट करता है, यानी आगे भेज देता है गोल्जी के पास।
ठीक है। एंड दूसरा जो है आपका स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, एस फॉर स्मूथ, तो ये आपका क्या करेगा, सिंथेसिस ऑफ लिपिड या सिंथेसिस ऑफ स्टेरॉइडल हार्मोन कराएगा। यानी आपका न्यूक्लियस के जस्ट पास जो कनेक्टेड है, न्यूक्लियस का जो आउटर एनवेलप है उससे कनेक्टेड है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, वहां प्रोटीन और लिपिड आपके बन चुके हैं, ठीक है। और ये जो आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये देखो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस की इनर लेयर और आउटर लेयर, आउटर लेयर के जस्ट कंटिन्यूएशन में ही आपका क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। तो यहां पर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर का जो पार्ट है इसे हम क्या बोलते हैं, ल्यूमेन, यानी ल्यूमिनल पार्ट। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाहर जो पूरी दुनिया ब्रह्मांड का सामान पड़ा हुआ है उसे पूरे को हम बोलते हैं एक्स्ट्रा ल्यूमिनल। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के दो पार्ट है, एक उसके अंदर का ल्यूमन और एक बाहर का जो भी cell है उसे एक्स्ट्रा ल्यूमिनल हम लोग बोल देते हैं, यानी पूरा का पूरा साइटोप्लाज्म। तो अगर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है तो प्रोटीन बनाएगा क्योंकि उस पर राइबोसोम है। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, एस फॉर स्मूथ, तो ये क्या बनाएगा, स्टेरॉइड हार्मोन बनाएगा, and steroid is a lipid by default, तो ये आपका यहां पर हो जाएगा, ठीक है। Then अगर आप देखेंगे तो यहां पर क्या है आपका लाइसोसोम, ठीक है। Golgi complex I guess miss हो चुका है। तो उसके बाद क्या होगा आपका, देखते हैं आगे गोल्जी कॉम्प्लेक्स है कि नहीं, गोल्जी अपरेटस है, यस। तो गोल्जी अपरेटस है, इसका नाम गोल्जी क्यों पड़ा, क्योंकि अठारह सौ अट्ठानवे में कैमिलो गोल्जी नाम के एक साइंटिस्ट ने इसको ऑब्जर्व किया था और बताया कि न्यूक्लियस के पास ये स्ट्रक्चर पाया जाता है। न्यूक्लियस के सबसे पास कौन है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, उसके जस्ट बाद क्या है आपका गोल्जी। साइज जो है इनका आधे से एक माइक्रोन के बीच में होता है, ठीक है। फंक्शन क्या है इसका, पैकेजिंग, यानी पैकेजिंग करेगा ये, और क्या करेगा, ग्लाइकोसाइलेशन करेगा, यानी लिपिड और प्रोटीन जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बन के आए हैं उसके ऊपर टैग लगा देगा। तो सबसे पहले एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जो बन के आते हैं आपके प्रोटीन्स, let's say ये आपका न्यूक्लियस है, इनर एनवेलप ऑफ न्यूक्लियस, ये आउटर एनवेलप, आउटर एनवेलप आपका इस प्रकार का स्ट्रक्चर बना रहा है कॉल एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। यहां पर आपके राइबोसोम प्रेजेंट है, यानी ये है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये आपका स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। समझ लो आपका रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से क्या बना, आपके प्रोटीन्स बने। तो ये प्रोटीन कहां जाएंगे आपके, गोल्जी पे जाएंगे ना, है ना, आपके गोल्जी पे जाएंगे। तो ये जो सबसे पहला पार्ट है जहां पर आकर के ये प्रोटीन जुड़ा, इस पहले पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं, कॉन्वेक्स या सिस गोल्जी, और फॉर्मिंग फेज, क्योंकि यहां पर चीजें फॉर्म होते ही आई हैं। फिर बीच का जो गोल्जी है इसे हम कहते हैं मीडियन गोल्जी, बीच का गोल्जी। एंड then and में जो गोल्जी है इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांस गोल्जी, इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांस गोल्जी। तो इसका नाम क्या था, सिस, तो इसका नाम हो गया ट्रांस।
इसका नाम है कन्वेक्स तो दूसरे का नाम हो गया कनकेव। इसका नाम है फॉर्मिंग फेज, जहां चीजें फॉर्म हो रही हैं, तो दूसरे का नाम हो गया मैच्योरिंग फेज, जहां से आपकी मैच्योर होकर के, पैक होकर के, टैग होकर के क्या हो रही हैं, चीजें निकल रही हैं। तो गोल्जी के आपके दो पार्ट हैं, सिस और ट्रांस, इनके बीच में मीडियन गोल्जी भी आपका हो सकता है। तो यहां पर क्या हुआ, सबसे पहले आपका आर ई आर में चीजें बनी, प्रोटीन बना, सिस फेज में गया, सिस फेज के बाद मीडियन फेज में गया, then trans phase में गया, एंड then आपका वसाइकल के थ्रू कहां चला जाएगा, आगे अलग अलग जगह पर ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, चाहे प्लाज्मा मेम्ब्रेन के पास चला जाएगा, न्यूक्लियस में चला जाएगा, या फिर आपका लाइसोसोम में चला जाएगा डिग्रेड होने के लिए। ठीक है, तो यहां पर देखो अब आपका लाइसोसोम में चीजें जा सकती है। लाइसोसोम जो है ये आपका गोल्जी अपरेटस से ही बनता है। गोल्जी अपरेटस में चीजें छोटी छोटी वेसाइकल में पैक होकर निकल रही हैं, तो ऐसी एक वेसाइकल जो गोल्जी अपरेटस से निकलेगी वो आपकी मॉडिफाई हो जाएगी एंड किस में कन्वर्ट हो जाएगी, आपकी लाइसोसोम में, लाइसोसोम में कन्वर्ट हो जाएगी। इसमें सारे के सारे हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं जो किसी भी बायोमोलिक्यूल को तोड़ सकते हैं। ठीक है, लिपिड को तोड़ने के लिए लाइपेज, प्रोटीन को तोड़ने के लिए प्रोटीएज, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने के लिए कार्बोहाइड्रेज या अमाइलेज, न्यूक्लिक एसिड को तोड़ने के लिए न्यूक्लिएज। ये एसिडिक पी एच में एक्टिव होते हैं, राइट। यानी ये अगर आपका लाइसोसोम है तो इसके ऊपर क्या लगा रहता है, एक प्रोटॉन पंप लगा रहता है। ये प्रोटॉन पंप क्या करता है, आपके साइटोप्लाज्म से प्रोटॉन्स अंदर फेंकता रहता है लाइसोसोम के, और इसका पी एच चार से पांच पी एच के आसपास, यानी एसिडिक कंडीशन मेंटेन रखता है। इसी एसिडिक कंडीशन में ये सारे के सारे एंजाइम्स जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स ये एक्टिव रहेंगे। अगर एसिडिक कंडीशन नहीं है तो सारे एंजाइम्स इनएक्टिव हो जाएंगे, लाइसोसोम कुछ भी नहीं कर पाएगा। Then चीजें जाती हैं आपकी वैक्यूल में। वैक्यूल में भी आपकी सिंगल मेम्ब्रेन पाई जाती है जिसको हम कहते हैं टोनोप्लास्ट। ठीक है, टोनोप्लास्ट नाम की सिंगल मेम्ब्रेन है और इसमें सारा वेस्ट मटेरियल थोड़ा बहुत पाया जाता है, जैसे आपका एक्सक्रीटरी मटेरियल है, एक्स्ट्रा वाटर है, एक्स्ट्रा सैप है, और ऐसे मटेरियल जो कि cell अभी यूज नहीं कर रहा है। प्लांट cell में जो वैक्यूल है वो नब्बे परसेंट तक का स्पेस कैरी कर सकता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे वैक्यूल बहुत बड़ा स्पेस कैरी कर रहा है, तो नब्बे परसेंट तक की वॉल्यूम भी ये कवर कर सकता है। एंड कंसंट्रेशन जो है आपकी वैक्यूल की हायर है आपकी साइटोप्लाज्म के कंपैरिजन में। कैसे याद करोगे भाई, साइटोप्लाज्म जो है वो आपका घर है, उसमें सारी चीजें ऑर्गेनाइज्ड हैं। वैक्यूल जो है वो तो स्टोर रूम है। अब घर जो है, जैसे मेरा ये घर है भाई, तो मैं खाली घूम सकता हूं ना यहाँ पे, क्योंकि स्पेस है, क्योंकि मैंने इसको अच्छे से ऑर्गेनाइज किया है। लेकिन अगर ये मेरा स्टोर रूम होता और मैं ऐसे नाच रहा होता, फुगड़ी खेल रहा होता, तो अभी सर पे ऊपर से कोई स्टील का पिप्पा आके गिर जाता मेरे सर के ऊपर, है ना, कोई जूता गिर जाता साइड से, कोई कुछ और चीजें गिर जाती, तबाही मच जाती अगर मैं इतना घूम जाता स्टोर रूम के अंदर तो, because it is very dense. तो सिमिलरली वैक्यूल जो है इसके अंदर तो सारा मटेरियल आया फेंका आया फेंका आया फेंका, तो वो एकदम ठूस ठूस कर भर गया, यानी उसकी कंसंट्रेशन ज्यादा है। साइटोप्लाज्म में ऑर्गेनाइज्ड है मैटर तो कंसंट्रेशन कम है। अगर अब आपको साइटोप्लाज्म से और माल फेंकना है वैक्यूल में, तो आप कहां फेंक रहे हो? Low concentration to high concentration, यानी आपको एनर्जी लगानी पड़ेगी। This is gonna be an active transport, याद रखना है भाई, एक्टिव ट्रांसपोर्ट आपको यहां पर देखने को मिलेगा। Got it? यह है आपका एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम। अब बात करते हैं हमारे पावर हाउस की, हमारे शक्तिमान की, that is mitochondria. Mitochondria आपका सॉसेज शेप होता है, एक मीट का टुकड़ा होता है, सिलेंड्रिकल सा, ऐसी शेप का होता है। अगर आप साइज देखें तो पॉइंट टू से वन माइक्रॉन, यानी आधा माइक्रॉन आप कह सकते हैं एवरेज इसकी क्या है, डायमीटर है। और one to four point one micron यानी एवरेज आप कह सकते हैं ढाई माइक्रॉन के आसपास इसकी क्या है, लेंथ हो जाएगी। तो अगर इस प्रकार का माइटोकॉन्ड्रिया है तो इसकी लेंथ जो है लगभग ढाई माइक्रॉन के आसपास और लगभग आधा माइक्रॉन के आसपास क्या हो जाएगी, इसकी डायमीटर हो जाएगी। ठीक है। अब यहां पर अगर आप देखेंगे माइटोकॉन्ड्रिया को, तो माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन है, क्योंकि डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल है, इनर मेम्ब्रेन है। हमेशा याद रखना जहां पर भी दो मेम्ब्रेन है, आउटर मेम्ब्रेन ज्यादा परमिएबल होगी, क्योंकि आप आउटर लेयर ब्रीच कर सकते हो इजीली, अंदर जो है आपकी ज्यादा रेस्ट्रिक्शन होंगी। जैसे अगर कोई मेरे घर आ रहा है, तो अगर let's say मैं घर पर नहीं हूं और कोई पार्सल रखना है, तो भी कोई मेरा आउटर गेट खोल करके फेंसिंग के अंदर आकर के पार्सल रख सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि मेरा घर खोल लेगा, तिजोरी में घुस जाएगा, वो it's difficult. तो इनर लेयर जो है that is very less permeable. ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है बैक्टीरिया से मिलता जुलता है, ये फिजन से डिवाइड कर सकता है, अपने आप को डुप्लीकेट कर सकता है। इसके अंदर अगर आप देखोगे तो it is a semi autonomous organelle. Mitochondria और क्लोरोप्लास्ट दोनों, तो इनके अंदर खुद का डी एन ए पाया जाता है। ठीक है, इनके अंदर खुद का डी एन ए है तो खुद का आर एन ए भी बना लेंगे, और खुद का आर एन ए से खुद का थोड़ा बहुत प्रोटीन भी बना लेंगे, क्योंकि इनके अंदर क्या है, खुद के राइबोसोम्स भी पाए जाते हैं सेवेंटी एस। तो इसलिए मैंने बोला ना बैक्टीरिया जैसा है माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि बैक्टीरिया में सर्कुलर गोल गोल डी एन ए था, हमारे अंदर तो सीधा डी एन ए पाया जाता है मेन cell के अंदर। यहाँ गोल गोल डी एन ए था बैक्टीरिया में, यहाँ भी गोल गोल डी एन ए है। वहां सेवेंटी एस राइबोसोम थे बैक्टीरिया में, यहाँ भी सेवेंटी एस राइबोसोम है, है ना। बैक्टीरिया फिजन से डिवाइड कर सकता है, ये भी कर सकता है। तो there are multiple similarities. Seventy S ribosome यहां पर पाए जाते हैं। तो ये खुद के कुछ प्रोटीन खुद बना सकता है, इसीलिए इसे क्या बोला जाता है, सेमी ऑटोनॉमस, यानी कुछ प्रोटीन खुद बनाएगा, कुछ तो इसको चाहिए न्यूक्लियस से, तो इसलिए सेमी ऑटोनॉमस बोला। अगर अपने हंड्रेड परसेंट प्रोटीन खुद बना लेता तो ऑटोनॉमस बोल देते कि भाई इंडिपेंडेंट है, खुद ही कर सकता है सब कुछ। लेकिन ऐसा नहीं है, इसको पचास परसेंट से भी ज्यादा, इनफैक्ट सत्तर अस्सी परसेंट जो प्रोटीन्स हैं वो न्यूक्लियस से ही मिलते हैं, उसी की कमांड से मिलते हैं। फंक्शन क्या है, रेस्पिरेशन करना, यानी भैया ए टी पी बनाना, इसीलिए तो power house of the cell बोला इसे, क्योंकि ए टी पी बनाता है, एनर्जी बनाता है। स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो आपकी आउटर मेम्ब्रेन है, एक इनर मेम्ब्रेन है।
तो आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच क्या है, मेम्ब्रेनस स्पेस। जैसे आउटर मेम्ब्रेन है और इनर मेम्ब्रेन जो है इनफोल्डेड है सरफेस एरिया बढ़ाने के लिए, इसके बीच का जो रीजन है इसे बोला इंटर मेम्ब्रेनस स्पेस, ठीक है। और अंदर वाली जो मेम्ब्रेन है ये फोल्डेड है जैसा मैंने बताया, तो इन इनफोल्डिंग्स को आप क्या बोलते हो, क्रिस्टा, जो कि सरफेस एरिया बढ़ाते हैं। सरफेस एरिया ज्यादा तो नंबर ऑफ ए टी पी जो बनेंगे वो भी ज्यादा होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं हमारी सेकंड इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल की, that is your plastid. तो प्लास्टिड जो है ये एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनेल है, ये मतलब कि एक कैटेगरी है अपने आप में, इसके अंदर आपका क्लोरोप्लास्ट पाया जाएगा। तो जो प्लास्टिड है ये जो है आपके प्लांट सेल्स में पाए जाते हैं, है ना, और आपके you know जो भी फोटोसिंथेसिस करते हैं और यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स जो है उनके अंदर आपको प्लास्टिड देखने को मिलेंगे। यानी अगर आप बैक्टीरिया में बात करें तो प्लास्टिड नहीं है, इसीलिए क्रोमेटोफोर्स बने थे, पिगमेंट आपके मेम्ब्रेन के साथ ही एसोसिएटेड थे, कोई स्पेशल बॉडी नहीं थी उसके लिए। यहां पर अगर आप देखोगे तो प्लास्टिड जो है ये तीन टाइप के हो सकते हैं। क्लोरोप्लास्ट, नाम है क्लोरो तो ग्रीन पिगमेंट इसमें पाया जाएगा यानी क्लोरोफिल पाया जाएगा। नाम है क्रोमो, क्रोमोप्लास्ट, तो इसमें और क्रोमा मतलब कलर, यानी और कलर के पिगमेंट्स पाए जाएंगे, जैसे आपका कैरोटीन जो कि आपका येलो टू ऑरेंज कलर का होता है, कैरेटीन यानी कैरेट के कलर का, जेंथोफिल, फाइकोएरिथ्रिन जो रेड कलर प्रोवाइड करेगा, एरिथ्रिन आ रहा है नाम में, फाइकोसाइनिन, सायान मतलब ब्लू, जो ब्लू कलर प्रोवाइड करेगा, है ना, तो ब्लू कलर हो सकता है, रेड हो सकता है, आपका ऑरेंज हो सकता है, येलो हो सकता है, एंड अलग अलग कलर जो पिगमेंट के हैं वो आपके क्रोमोप्लास्ट में पाए जाएंगे। ग्रीन आपका क्लोरोप्लास्ट में पाया जाएगा। लेकिन अगर ल्यूकोप्लास्ट है, ल्यूको का मतलब क्या होता है, अब आपके जो व्हाइट ब्लड सेल है उनको भी क्या बोला जाता है, ल्यूकोसाइट बोला जाता है, है ना। तो ये तो कलरलेस होंगे या व्हाइट होंगे, तो व्हाइट में तो कोई पिगमेंट होता नहीं है। तो अब क्या करेंगे भैया, ये काम क्या करते हैं, व्हाइट है तो ये स्टोरेज का काम करते हैं। अमाइलो, अमाइलो का मतलब क्या है, अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन किसकी यूनिट है, स्टार्च की। स्टार्च क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, यानी कार्बोहाइड्रेट ये स्टोर करेंगे। एल्यूरो, एल्यूरॉन लेयर कहां पड़ी थी अभी, प्रोटीन में, है ना, प्रोटीन की बनती है एल्यूरॉन लेयर, जब हम मोनोकॉट की बात कर रहे थे उस टाइम पे। तो एल्यूरो का मतलब ही होता है प्रोटीन, तो ये प्रोटीन स्टोर करेगा। और इलायो, इलायो में क्या वर्ड आ रहा है देखो, ओ I L, है ना, तो फैट और ऑयल ये जो है आपका स्टोर करेगा। तो तीन तरीके की चीजें हैं आपकी, chloroplast green colour pigment chlorophyll होगा उसमें, क्रोमोप्लास्ट आपका कैरोटीन, जेंथोफिल, आपका एरिथ्रिन, साइनिन, ये पिगमेंट वहां पाए जाएंगे। एंड एक है ल्यूकोप्लास्ट। अब ल्यूको है तो व्हाइट कलर का है तो पिगमेंट तो है नहीं, तो वो स्टोर करेगा चीजों को। क्या स्टोर करेगा, एल्यूरोप्लास्ट है तो एल्यूरॉन मतलब आपका प्रोटीन, यानी प्रोटीन स्टोर करेगा, अमाइलो मतलब कार्बोहाइड्रेट स्टोर करेगा, इलायो में ओ I L alphabet आता है तो ऑयल एंड फैट स्टोर करेगा।
ठीक है। अब देखिए इनमें से भी हमें क्या पढ़ना है, क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट में भी दो मेम्ब्रेन है आपकी, आउटर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन। यहां पर आपके छोटे छोटे सिक्के जैसे स्ट्रक्चर है, इन सिक्कों जैसे स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, थाइलाकॉइड। और ये थाइलाकॉइड मिल करके आपकी एक बॉडी तैयार करते हैं जिसे हम कहते हैं ग्रेना। तो ये पूरा का पूरा एक क्या हो गया, ग्रेना हो गया, ठीक है। और ये जो मैट्रिक्स बनती है यहां पर, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स नाम हम यूज कर रहे थे, हम नॉर्मल cell की बात करते हैं तो साइटोप्लाज्म बोल देते हैं आसपास के मटेरियल को, यहां हम क्या बोलेंगे, स्ट्रोमा बोल देंगे। यहां स्ट्रोमा जो है इसमें मेन कंटेंट आपका पाया जाएगा। तो ग्रेना जो है ये आपका क्या है, थाइलाकॉइड के जुड़ने से बना है। स्ट्रोमा जो है बाहर का मटेरियल है, और दो ग्रेना को कनेक्ट करने वाली मेम्ब्रेन को हम लोग क्या बोलेंगे, स्ट्रोमा लैमेली, क्योंकि स्ट्रोमा से होकर गुजर रही है तो स्ट्रोमा लैमेली से बोल देंगे। अब chloroplast is also semi autonomous organelle, तो इसके अंदर भी खुद का double standard circular D N A होगा, खुद का आर एन ए होगा, खुद के सेवेंटी एस राइबोसोम होंगे, खुद के आधे प्रोटीन्स ये भी लगभग खुद बना सकते हैं, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट जो है शेप क्या होगी इसकी, लेंस, ओवल, स्फेरिकल, अलग अलग टाइप की शेप आपकी हो सकती है। साइज अगर आप देखोगे तो पांच से दस माइक्रोन यानी लगभग साढ़े सात माइक्रोन जो है इसकी लेंथ हो जाएगी, विड्थ दो से चार माइक्रोन यानी एवरेज तीन माइक्रोन हो जाएगी। तो बताओ माइटोकॉन्ड्रिया बड़ा या क्लोरोप्लास्ट? क्लोरोप्लास्ट। वहां पर क्लोरोप्लास्ट जो है, मतलब इससे कंपेयर करो, माइटोकॉन्ड्रिया की विड्थ क्या थी आपकी, आधा माइक्रोन, यहां तीन माइक्रोन है यानी छह गुना बड़ा है लगभग। और वहां आपकी ढाई के आसपास लेंथ थी एवरेज, यहां साढ़े सात है यानी लगभग तीन गुना लेंथ में बड़ा है। छह गुना तीन गुना एवरेज मान सकते हो, पांच गुना बड़ा होता है क्लोरोप्लास्ट, तो ये आसानी से दिख जाता है cell के अंदर। लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया को देखने के लिए एक स्पेसिफिक डाई डालनी पड़ती है, तब जाके माइटोकॉन्ड्रिया साहब दिखते हैं। उस डाई का नाम है Janus green, J A N U S G R double E N, ठीक है। तो इसका साइज जो है वो आपको देखने को मिला, बहुत अच्छा खासा साइज, बड़ा साइज, बिगर देन माइटोकॉन्ड्रिया। और यहां पर अगर आप देखेंगे स्ट्रोमा जो है तो ये कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन की सिंथेसिस वाले एंजाइम कैरी करती है, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट का काम ही क्या है, खाना बनाना। और इसके स्ट्रोमा में क्या है, इसका डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डी एन ए पाया जाएगा और आपके राइबोसोम पाए जाएंगे, because it is a semi autonomous organelle, ठीक है। नंबर जो है क्लोरोप्लास्ट का क्लेमाइडोमोनास जैसे ऑर्गेनिजम्स में एक है, क्योंकि वो खुद ही यूनिसेलुलर है, तो एक cell के अंदर एक कप शेप क्लोरोप्लास्ट पाया जाएगा। मीसोफिल cell जो है हमारी हरी भरी पत्तियों की, उनमें लगभग बीस से चालीस क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं पर cell. आपके सुपरफिशियली अरेंज होते हैं बाउंड्रीज पर, जिससे ज्यादा से ज्यादा सनलाइट आए, क्योंकि पहले बाउंड्री पे गिरेगी फिर अंदर जाएगी ना, तो बाउंड्री पर ही अटैच कर दिए जाते हैं काफी सारे क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। इनर मेम्ब्रेन लेस परमिएबल होती है, जैसा मैंने बताया था, आउटर मेम्ब्रेन ज्यादा परमिएबल रहती है, है ना। यहां पर देखिए मेम्ब्रेन के कुछ सिक्के जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जिन्हें कहा जाता है थाइलाकॉइड, और ये थाइलाकॉइड एक के ऊपर एक अटैच हो जाते हैं और बना लेते हैं ग्रेना, ठीक है। और स्ट्रोमा लैमेली जो है ये दो ग्रेना को साथ में कनेक्ट करती है। एक बात जो इंपॉर्टेंट है जो हम फोटोसिंथेसिस में पढ़ेंगे, ग्रेना आपका बैटरी जैसा दिखता है ना, ग्रेना आपका बैटरी जैसा दिखता है एक, तो इसमें लाइट रिएक्शंस होंगी। एंड स्ट्रोमा जो है इसमें क्या होंगे आपके? डार्क रिएक्शन होंगे, हैं, इसमें आपके डार्क रिएक्शन होंगे। ऑलराइट, ये बातें भैया आपको समझनी पड़ेंगी। ऑलराइट, राइबोसोम की बात करते हैं भाई। राइबोसोम की बातें वैसे तो हो चुकी हैं, बट स्टिल हम लोग थोड़ा सा इसको और डिटेल में समझेंगे। राइबोसोम जो है इस पर कोई भी मेम्ब्रेन नहीं है, इसीलिए इसे यूनिवर्सल ऑर्गेनेल बोला। प्रोकैरियोट यूकैरियोट सबके अंदर पाया जाएगा। अगर हम बात करें प्रोकैरियोट के अंदर तो सेवेंटी एस राइबोसोम होते हैं। यूकैरियोट में भी अगर आप देखें तो ये सेवेंटी एस और आपको राइबोसोम मिल सकते हैं। तो कहां कहां मिलेगा आपका? प्रोकैरियोट में भी सेवेंटी एस राइबोसोम मिलेगा, माइटोकॉन्ड्रिया में भी सेवेंटी एस राइबोसोम मिलेगा, क्लोरोप्लास्ट में भी सेवेंटी एस राइबोसोम मिलेगा। एटी एस जो है ये कहां पाया जाता है? यूकैरियोटिक cell में ई आर से एसोसिएटेड पाया जाता है, यानी रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के जो राइबोसोम है they are eukaryotic. ठीक है, लोकेशन जो है आपकी प्रोकैरियोटिक cell में क्या है, वहां तो कोई आपका क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया है नहीं, तो मेम्ब्रेन के साथ ही एसोसिएटेड होते हैं या आपके साइटोप्लाज्म में फ्रीली पाए जाते हैं सेवेंटी एस राइबोसोम। लेकिन अगर आप यूकैरियोटिक cell में देखोगे तो सेवेंटी एस आपके क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जा रहे हैं, एटी एस जो है आपके रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में पाए जा रहे हैं। डिस्कवरी करी थी इसकी जॉर्ज पैलेड साहब ने, इसीलिए इन्हें प्यार से क्या कहा जाता है, पैलेड पार्टिकल्स भी कहा जाता है। तो तीन नाम आपको और देखने को मिले राइबोसोम के, एक तो यूनिवर्सल ऑर्गेनेल, एक प्रोटीन फैक्ट्री क्योंकि ये प्रोटीन बनाता है, एक पैलेड पार्टिकल प्रोटीन सिंथेसिस करता है इसीलिए प्रोटीन फैक्ट्री भी कहा जाता है। बनता किस चीज का है आपका? आर एन ए का। कौन से आर एन ए का? राइबोसोमल आर एन ए का। नाम ही आपका राइबोसोम है तो राइबोसोमल आर एन ए का बनेगा प्लस आपका प्रोटीन बनेगा, तो इसे बोला जाता है राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन, यानी आपका राइबोसोमल आर एन ए and protein मिलकर के ये आपका बनेगा। ठीक है, now it's come to cytoskeleton, now it's turn for cytoskeleton. Cyto का मतलब है cell एंड स्केलेटल का मतलब क्या है आपका एक बेसिक फ्रेम तैयार करना। जैसे अगर आप देखोगे आपका स्केलेटल सिस्टम क्या है, अगर मेरी बॉडी से मेरा स्केलेटल सिस्टम निकाल लिया जाए, मैं तो क्या हूं, एक मांस का ढेर हूं, अभी जमीन पर गिर जाऊंगा भाई खड़खड़ा के, है ना, खड़खड़ाऊंगा भी नहीं क्योंकि स्केलेटल सिस्टम के साथ हड्डी भी तो निकल गई, तो चटक भी नहीं सकता ठीक से। मांस के एक ढेर है भाई हम, स्केलेटल सिस्टम ने ही हमारे हाथ पैरों को, मांसपेशियों को अटैच कर रखा है बहुत अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से एक फ्रेम दे रखा है हमें। सिमिलरली cell जो है उसको भी एक फ्रेम की जरूरत है। जैसे जब आप छत बनाते हो या घर बनाते हो तो सरियों का एक नेटवर्क बनाते हो सबसे पहले, है ना, जाल बनाते हो, उसके अंदर आप कंक्रीट मटेरियल भरते हो, क्योंकि उस कंक्रीट मटेरियल को रोकने के लिए भी तो कुछ चाहिए। सिमिलरली यहां पर भी आपको cell के अंदर अगर मटेरियल रोकने हैं, ऑर्गेनेल्स अगर आपको अच्छे तरीके से सही जगह पर रखनी है, उनकी मूवमेंट को भी आपको अगर इनकेस थोड़ा डायरेक्शनल बनाना है, अदरवाइज चीजें तो पानी में कहीं भी घूम सकती हैं। cell क्या है, सेवेंटी परसेंट वाटर ही तो है, एक क्लोरोप्लास्ट है वो यहां से वहां चला गया कल को, तो हमें उसको रेगुलेट करना है ना, हम चाहते हैं कि थोड़ा सा हमारे पास फ्रिक्शन हो, थोड़ा एक फ्रेम हो जिससे कि चीजें सही दिशा में जाए। That is the work of cytoskeleton. तो एक नेटवर्क है ये, जैसे आपका नेटवर्क होता है ना सरियों का, एक प्रोटीन का नेटवर्क बना हुआ है। और तीन प्रकार के यहां पर साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स हैं। माइक्रोफिलामेंट जिसे एक्टिन फिलामेंट भी बोला जाता है, ये आपका सबसे छोटा होता है। इंटरमीडिएट फिलामेंट, नाम ही इंटरमीडिएट है तो ये बीच का होता है। एंड आपका माइक्रोट्यूब्यूल, ये आपका सबसे बड़ा होता है। ठीक है, फंक्शन क्या है? मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना, क्योंकि एक फ्रेम प्रोवाइड करेंगे cell को। मोटिलिटी प्रोवाइड करना, सर मोटिलिटी कैसे प्रोवाइड करेंगे? माइक्रोट्यूब्यूल जो है ये किसका बना है? नाम है माइक्रोट्यूब्यूल। ट्यूब्यूल का मतलब ये बना है ट्यूबुलिन प्रोटीन का, जो कि सिलिया और फ्लैजेला बनाता है। और सिलिया फ्लैजेला किसमें हेल्प करते हैं? मोटिलिटी में। Maintenance of shape of the cell, shape तो मेंटेन करेगा ही क्योंकि एक फ्रेम तैयार कर रहा है, राइट। तो यहां पर अगर आपको देखने को मिले कि साइज का क्या ओरिएंटेशन है, माइक्रोफिलामेंट जो है इससे बड़ा है आपका इंटरमीडिएट फिलामेंट, इससे बड़ा है आपका माइक्रोट्यूब्यूल, ये है आपका साइज का ओरिएंटेशन। ठीक है, सेंट्रोसोम एंड सेंट्रियोल, अगर आप यहां पर देखेंगे सेंट्रोसोम जो है वो कैसे बनता है, ये एक सेंट्रियोल है, है ना, आपका ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर है, ये भी आपका एक सेंट्रियोल है। ये दोनों कैसे अरेंज है मेरे दोस्त? ये दोनों अरेंज है आपके परपेंडिकुलरली। इसकी एक्सिस बनाऊंगा मैं, इसकी एक्सिस बनाऊंगा, बीच में एंगल कैसा आएगा आपका? नब्बे डिग्री का एंगल आएगा। ये परपेंडिकुलरली अरेंज है और इनके साइड में क्या लगा हुआ है दोस्त? आपका पेरीसेंट्रियोलर स्पेस, यानी सेंट्रियोल के चारों ओर क्या है? एक अमॉर्फस स्पेस है जिसको हम कहते हैं पेरीसेंट्रियोलर स्पेस। तो ये जो आपके दो स्ट्रक्चर्स है ना यहाँ पे, ये जो आपके दो स्ट्रक्चर है यहाँ पे परपेंडिकुलर, ये जो स्ट्रक्चर है इनको हमने बोला सेंट्रियोल। और दो सेंट्रियोल जब मिल जाते हैं परपेंडिकुलरली और इनके आसपास आ जाता है पेरीसेंट्रियोलर स्पेस, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं भैया? इसको हम लोग कहते हैं ओवरऑल आपका सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम। तो सेंट्रोसोम क्या है? दो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर जो कि हैं सेंट्रियोल, ठीक है, जो परपेंडिकुलर है एक दूसरे से, और अमॉर्फस पेरीसेंट्रियोलर मटेरियल, इन दोनों को मिला के क्या बोल दिया? सेंट्रोसोम बोल दिया। बात तो करेक्ट है। फंक्शन क्या है? It forms the basal body of cilia and flagella. जब मैंने आपको सिलिया फ्लैजेला पढ़ाया था, इनफैक्ट फ्लैजेला जब पढ़ाया था प्रोकैरियोट में, मैंने आपको बताया था बेसल बॉडी जो है वो सेंट्रियोल की बनती है। ठीक है, it helps in formation of spindle apparatus, cell division में भी ये हेल्प करता है। यानी स्पिंडल अपरेटस जो बनेगा है ना, जो आपका क्रोमोसोम को खींचा जाएगा cell डिवीजन के टाइम पे, आधे आधे क्रोमोसोम बांटने हैं तो आधे आधे क्रोमोसोम जब फटेंगे तो उनको दोनों साइड से कौन खींच रहे होंगे? आपके सेंट्रोसोम्स। ठीक है, और एनिमल cell में पाए जाते हैं, प्लांट cell में नहीं पाए जाते, किसी और cell में नहीं पाए जाते, only in case of animals ये आपके पाए जाते हैं। ठीक है भाई, ये आपको देखना है, समझना है।
अब देखो भैया, सिलिया एंड फ्लैजेला। सिलिया जो है ये कुछ ऐसे स्ट्रक्चर हैं those work like oars, यानी आप अगर एक cell हो तो आपके cell के ऊपर हजारों छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स पाए जाएंगे जिसको आप क्या बोलोगे, सिलिया। एंड ये सारे के सारे कोऑर्डिनेटेड फैशन में मूव करते हैं, यानी एक साथ एक साथ एक ही दिशा में मूव करते हैं। तो जो आपका सराउंडिंग फ्लूइड है उसको आप हिला रहे हो। जैसे आप नाव चलाते हो तो आप चप्पू मारते हो, तो आप नाव आगे नहीं ले जा रहे, एक्चुअल में आप पानी को पीछे धक्का मार रहे हो, तब रिलेटिवली आपकी नाव आगे बढ़ रही है। सिमिलर केस में आपका क्या होता है, जो आपका एक cell है, छोटा cell जिसपे हजारों सिलिया है, वो कोऑर्डिनेटेड मोशन करते हैं और पानी को पीछे ढकेलते हैं so that they can move forward. So they work like oars. तो या तो ये cell को मूव कर देंगे आगे साइड, ये सराउंडिंग फ्लूइड को पीछे की साइड मूव कर देंगे, एक ही बात है, ठीक है। तो हेयर लाइक आउटग्रोथ्स होती हैं सेल मेम्ब्रेन की, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन ही फ्लेक्सिबल है एंड सेल मेम्ब्रेन इनको कवर भी करती है, ठीक है। बेजल बॉडी नाम के स्ट्रक्चर से ये सिलिया फ्लैजेला निकलेंगे और इनकी कोर जो होगी, इनका मेन जो सेंट्रल पार्ट रहेगा, let's say यहां पर ये जो फ्लैजेला है ये आपकी मेम्ब्रेन है, ये आपका क्या है, cell वॉल है। अगर इनकेस प्लांट की बात हो रही है या किसी भी अगर यूकैरियोटिक cell की बात हो रही है या प्रोकैरियोटिक cell की बात हो रही है, जैसे कि इसमें cell वॉल है हमारी, बस हम इतना कहना चाह रहे हैं। तो cell वॉल आपकी ऊपर की साइड पाई जाएगी। यहां पर इसकी कोर जो है ना, इसे हम एक्सोनीम बोलेंगे। यहां जो आपका बेस है इसे हम क्या बोलेंगे, बेजल बॉडी बोलेंगे, इसे हम बेजल बॉडी बोलेंगे। एंड यहां पर जो बीच में आपका स्ट्रक्चर है इसे हम क्या बोलेंगे, हुक। एंड this बड़ा वाला part is called as your filament, है ना। तो यहां पर क्या होता है, जो आपका एक्सोनीम है ये आपका किसकी बनेगी, माइक्रोट्यूब्यूल की बनेगी। इसलिए हम कह रहे थे माइक्रोट्यूब्यूल्स जो है साइटोस्केलेटन के, वो किसमें हेल्प करते हैं, मोटिलिटी में। फ्लैजेला जो है मेरे दोस्त, ये आपका कंपैरेटिवली लॉन्गर होता है एंड ये सेल मूवमेंट में डायरेक्ट हेल्प करता है। तो अगर आपको एक ही ऑप्शन चुनना हो, दो हज़ार चौदह में क्वेश्चन आया हुआ था, एक ही ऑप्शन चुनना था कि which of the following is responsible for cell movement, cilia, flagella, pili, fimbriae, एक ही चुनना है तो flagella would be the answer. ये पूरे cell को मूव कर सकता है, ठीक है। और इनमें अरेंजमेंट कैसी होती है, नाइन प्लस टू अरेंजमेंट होती है। यहां पर क्या होते हैं, आपके माइक्रोट्यूब्यूल्स अरेंज होते हैं। अगर आप सिलिया फ्लैजेला का स्ट्रक्चर देखोगे ना, तो यहाँ पे आपके डाइमर होते हैं इस तरीके से माइक्रोट्यूब्यूल्स के। तो नौ आपके पेरिफेरल you know इस तरीके के स्ट्रक्चर्स होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और सेंटर पे दो सिंगलेट्स होते हैं, ठीक है। ये आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जो इसे कवर कर रही है। तो नाइन प्लस टू अरेंजमेंट आपको देखने को मिलती है माइक्रोट्यूब्यूल्स की। जबकि अगर आप लास्ट स्लाइड की बात करें, अगर आप सेंट्रियोल की बात करें, तो यहां पर क्या है, नाइन प्लस जीरो अरेंजमेंट है, इनमें सेंटर पे कुछ नहीं होता और यहां पर ये डाइमर की जगह ट्राइमर हो जाते हैं, तीन आपके माइक्रोट्यूब्यूल पाए जाते हैं।
ठीक है, this is the structure. अगर आप देखना चाहते हैं और डिटेल में तो ये जो डबलेट्स है है ना, ये जो डाइमर स्ट्रक्चर्स हैं डबलेट, इनको जोड़ने के लिए बीच में ये जो पिंक कलर की ब्रिज मैं बना रहा हूं इसे बोलते हैं इंटर डबलेट ब्रिज, यानी दो डबलेट्स के बीच की ब्रिज। ये जो आपकी सिंगलेट्स के बीच की ब्रिज है इसे हम क्या बोलते हैं, इंटर सिंगलेट ब्रिज। ठीक है, और यहां पर अगर आप देखेंगे तो एक शीथ पाई जाती है, सेंट्रल शीथ, जो कि सिंगलेट्स को कवर करती है, and then there are some structures जो कि इन डबलेट्स को इस सेंट्रल शीथ से जोड़ेंगे, इन्हें हम क्या बोलते हैं, रेडियल स्पोक। तो नौ डबलेट है तो नौ रेडियल स्पोक आपके यहां पर आकर के जुड़ रहे होंगे। ठीक है, this is the basic organisation जो आपको एन सी ई आर टी में देखने को भी मिल जाएगी, कोई बहुत बड़ी बात इसके अंदर नहीं है, right. Since it is a revision lecture so we would be pondering upon the most important points, right. काफी स्टूडेंट्स नीचे कमेंट करते हैं कि सर ये पॉइंट छूट गया, जैसे कि लास्ट टाइम जब मैंने प्लांट किंगडम पढ़ाया तो सम स्टूडेंट सेड कि सर एंजियोस्पर्म आपने छोड़ दिया। मेरे दोस्त एंजियोस्पर्म पे तीन चैप्टर्स पढ़ाऊंगा मैं आपको, मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट जहां एंजियोस्पर्म के आउटर स्ट्रक्चर की बात करेंगे, एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट जहां पे उनके इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे, sexual reproduction in flowering plant जहां पर उनके रिप्रोडक्शन की बात करेंगे। तो छूटा तो कुछ भी नहीं है भाई, बस उसको प्लान कर दिया गया है। सिमिलरली यहां पर अगर आप देखोगे तो छूटा कुछ नहीं है, चीजों की डिटेल डिस्कशन जो है वो आपकी ऑलरेडी आप I hope आप पढ़ भी चुके होंगे। This is a kind of mind map lecture. तो कोर फोकस ये है कि डेढ़ घंटे में आप मैक्सिमम आउटपुट निकाल पाए। तो we just need to apply the Pareto principle. Pareto principle में पेरिटो साहब ने क्या कहा, एटी ट्वेंटी रूल एक सिंपल नाम है जो कि शायद आप ज्यादा रिलेट कर पाएंगे कि बीस परसेंट ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिनसे eighty percent of the questions बनेंगे। तो this is to target those eighty percent questions, right. Interphase nucleus, interphase nucleus यानी इंटरफेज एक ऐसा स्टेट है जहां पर आपका न्यूक्लियस जो है थोड़ा रेस्ट में है, है ना। तो चीजें जो है आपकी फैली फैली रहती हैं, डी एन ए पैक नहीं हुआ है तो आपका फैला फैला सा है। इस फैले फैले स्ट्रक्चर को हम क्रोमेटिन कहते हैं, ठीक है। यहां पर आपका डी एन ए है और डी एन ए के साथ कुछ प्रोटीन्स भी अटैच है, थोड़ा बहुत मटेरियल ऑफ आर एन ए भी बीच बीच में अटैच है। तो यहां पे क्या है आपका आर एन ए है, डी एन ए है, कुछ प्रोटीन्स है, इसे हम क्रोमेटिन कहते हैं, है ना। और cell इस टाइम पर डिवाइड नहीं कर रहा है तो न्यूक्लियस आपका आराम से थोड़ा सा बैठा हुआ है, खुला खुला घर पे पजामा पहन के बैठा हुआ है। बाद में जब उसे शादी में जाना होगा तो वो अपने आप को कंडेंस कर लेगा, एक बढ़िया क्रोमोसोम बना लेगा, right. During different stages of cell division cell show structured chromosome in place of nucleus. जब डिवीजन करना होता है तो न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम बनता है, अभी तो ये ढीला ढीला डी एन ए प्रेजेंट है, है ना। तो हर क्रोमोसोम में आप देखेंगे तो एक प्राइमरी कंस्ट्रक्शन होती है जिसे सेंट्रोमेयर कहते हैं। अगर आप ड्रॉ करना चाहें तो ड्रॉ कर सकते हैं। ये जो नाइन प्लस टू है ये हम यहां पर लिख लेते हैं।
है ना। अगर आप देखें तो एक पर्टिकुलर ये जो सेंट्रोमेयर है ये आपके आर्म्स को इस हिसाब से कैरी करता है, तो ये प्राइमरी कंस्ट्रिक्शन है, यानी पहली बार आपका सीधा सीधा चल रहा था क्रोमोसोम, यहां पर आकर के फर्स्ट टाइम कंस्ट्रिक्ट हुआ, ठीक है। और इस क्रोमोसोम के सेंट्रोमेयर के ऊपर, इस सेंट्रल बॉडी के ऊपर प्रोटीन की एक डिस्क प्रेजेंट है, काइनेटोकोर उसका नाम है। काइनेटोकोर पे क्या होता है, आपके स्पिंडल फाइबर आकर के अटैच हो जाते हैं at the time of cell division. यानी जब मुझे इस क्रोमोसोम को आधा आधा बांटना होगा, जब इस क्रोमोसोम को मुझे आधा आधा फाड़ना होगा, आधे को इस साइड भेजना होगा और आधे को इस साइड भेजना होगा, तो मुझे फाइबर्स चाहिए जो इन्हें अपोजिट डायरेक्शन में खींच रहे होंगे। तो फाइबर्स कहाँ कनेक्ट होंगे आकर के, इस काइनेटोकोर नाम की डिस्क के ऊपर अटैच होंगे। तो इसे हम क्या कहते हैं, केसी यानी काइनेटोकोर कहते हैं, ठीक है। पोजीशन ऑफ the centromere के बेसिस पे क्रोमोसोम को चार अलग अलग टाइप में डिवाइड किया गया है, लेकिन वो बात हम लोग थोड़ा बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। पहले न्यूक्लियस को अच्छे से समझ लेते हैं। न्यूक्लियस के ऊपर एक पूरा आर्टिकल है, let's understand the nucleus initially. Nucleus जो है इसका नंबर क्या हो सकता है एक पर्टिकुलर cell के अंदर? नॉर्मली एक न्यूक्लियस पाया जाता है पर cell में, जैसे कि हमारे नॉर्मल सेल्स के अंदर है। आर बी सी जो है और सीव ट्यूब सेल्स जो है आपकी फ्लोएम की, इनके अंदर न्यूक्लियस नहीं होता, क्योंकि आर बी सी को ज्यादा से ज्यादा हीमोग्लोबिन कैरी करना है तो कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ेगा, तो उसने न्यूक्लियस खो दिया। एंड सीव ट्यूब cell जो है ये खुद की कमांड्स खुद नहीं दे सकता, इसके बगल में एक और cell पाया जाता है कंपेनियन cell, जो इसकी हेल्प करता है कमांड देने में, तो इसमें भी न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, ठीक है। अब अगर आप एक cell बनाओगे और एक cell के अंदर एक न्यूक्लियस बनाओगे तो ये इनर एनवेलप है न्यूक्लियस की, ये आउटर एनवेलप है, और उसके बीच में आपके क्या है, कुछ स्पेसेस प्रेजेंट है, ठीक है। इन स्पेसेस को क्या बोला जाता है, आपका न्यूक्लियर पोर बोला जाता है, है ना। इन स्पेसेस को क्या बोला जाता है, न्यूक्लियर पोर बोला जाता है। यहां पे आपका जो डी एन ए है इससे क्या बनता है, आपका आर एन ए बनता है। तो आर एन ए को प्रोटीन बनाने के लिए साइटोप्लाज्म में जाना है, और प्रोटीन जो बन चुका है उसको हो सकता है न्यूक्लियस में आना पड़ जाए, तो कुछ पोर्स की जरूरत होती है। और ये जो आपका न्यूक्लियस है मेरे भाई, इसके अंदर का जो ये स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलोगे, जैसे cell के अंदर का जो माल है उसको साइटोप्लाज्म बोला, ऐसे न्यूक्लियस के अंदर के माल को क्या बोलोगे, न्यूक्लियोप्लाज्म बोल दोगे। इसमें एक डेंस स्ट्रक्चर और पाया जाता है, उसके ऊपर कोई मेम्ब्रेन नहीं होती, इसे क्या बोलते हैं हम लोग, न्यूक्लियोलस। एंड न्यूक्लियोलस का एक स्पेशल काम है आर आर एन ए बनाना। तो जिस cell के अंदर न्यूक्लियोलस बड़ा मिलेगा वो ज्यादा आर आर एन ए बनाएगा, ज्यादा आर आर एन ए बनाएगा तो क्या बनेगा ज्यादा, राइबोसोमल आर एन ए अगर ज्यादा है तो राइबोसोम भी तो ज्यादा बनेगा, और राइबोसोम अगर ज्यादा बनेगा तो cell क्या करेगा, ribosome is the protein factory, तो उस cell में प्रोटीन भी ज्यादा बनेगा। यानी कोई आपसे पूछे कि अगर एक cell में न्यूक्लियोलस बड़ा है तो वो क्या कर सकता है, वो ज्यादा प्रोटीन बनाएगा। यानी जिस cell को भी ज्यादा प्रोटीन बनाने की जरूरत है उसमें बाय डिफॉल्ट आपका न्यूक्लियोलस बड़ा मिलेगा और उनका नंबर भी ज्यादा मिल सकता है, ठीक है।
तो न्यूक्लियोलस जो है it is continuous with rest of the nucleoplasm, क्योंकि ये तो मेम्ब्रेनलेस है, तो न्यूक्लियोप्लाज्म का कंटेंट जो है वो आपका कॉमन रहेगा। और ये आपका राइबोसोमल आर आर एन ए synthesis में बहुत हेल्प करता है, तो ये आपका प्रोटीन ज्यादा बनाएगा, ठीक है। क्रोमेटिन जो है, जहां खुला खुला डी एन ए प्रेजेंट था वहां डी एन ए तो था ही, small amount of R N A तो था ही, और हिस्टोन और नॉन हिस्टोन प्रोटीन भी आपके पाए जा रहे थे, ठीक है। अब ये जो न्यूक्लियस है पहले रॉबर्ट ब्राउन साहब ने डिस्कवर किया था अठारह सौ इकतीस, ये हम पहली स्लाइड में पढ़ चुके थे। इसे बेसिक डाई से स्टेन किया जाता है देखने के लिए, है ना। और क्रोमेटिन टर्म जो है ये फ्लेमिंग साहब ने दी थी, ये तो कुछ फैक्चुअल नॉलेज है। अब देखो न्यूक्लियर एनवेलप जो है इसमें क्या है, न्यूक्लियर पोर है, यानी ये आपकी इनर मेम्ब्रेन थी न्यूक्लियस की, आपकी आउटर मेम्ब्रेन थी। अब क्या हुआ, ये फ्यूज हो गई, यानी ये जो इनर मेम्ब्रेन थी, ठीक है, और ये आउटर मेम्ब्रेन थी, ये किसी पार्ट पर जाकर के फ्यूज हो गई, जिससे कि ये आदान प्रदान कर सके चीजों का, from nucleus to cytoplasm, from cytoplasm to nucleus. तो इनको क्या बोला गया, न्यूक्लियर पोर बोला गया, ठीक है। तो दोनों मेम्ब्रेन जब फ्यूज हो जाती है बीच बीच में कई कई पॉइंट्स पर, तो आपका क्या बनता है, न्यूक्लियर पोर बनता है। फंक्शन क्या है आपका, आर एन ए जो बना है साइटोप्लाज्म में इसे लेकर जाना, आर एन ए जो बना है आपका न्यूक्लियस में इसे लेकर जाना साइटोप्लाज्म तक, और प्रोटीन जो बना है साइटोप्लाज्म में इसे लेकर आना न्यूक्लियस तक। तो बोथ डायरेक्शन में यहां पर ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। अब देखो ये जो दो मेम्ब्रेन्स हैं, आउटर और इनर मेम्ब्रेन ऑफ न्यूक्लियस, इनके बीच में जो स्पेस पाया जाता है that is called as perinuclear space, ठीक है। और ये एक बैरियर का काम करता है, यानी किसी भी चीज को अगर न्यूक्लियस के अंदर घुसना है तो आपका डायरेक्टली नहीं घुस सकता वो। अगर वो आना चाह रहा है न्यूक्लियस के अंदर then he need to take permission of the membranes. अगर वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है तो पोर के थ्रू अंदर ले ली जाएगी। अब हम क्रोमोसोम की बात कर रहे थे, तो क्रोमोसोम में अगर आप देखोगे मेरे भाई, तो क्रोमोसोम जो है उसमें हम एक क्या कर लेते हैं, एक्सिस बना लेते हैं। सबसे पहले ये आपका सेंट्रल पार्ट है, ठीक है। अब सेंट्रल पार्ट पे क्या हुआ, कुछ ऐसे क्रोमोसोम हैं जिनका सेंट्रोमेयर एकदम सेंटर पे है, ऊपर की आर्म्स का साइज और नीचे की आर्म्स का साइज एकदम बराबर है। इसे हम क्या बोलते हैं, मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, है ना। इक्वल आर्म्स है ऊपर और नीचे की साइड। कुछ ऐसे होते हैं जिनमें आपका जो आर्म्स है ऊपर वाली वो कंपैरेटिवली थोड़ी सी छोटी होती है, है ना। तो ऊपर वाली जो आर्म्स है कंपैरेटिवली थोड़ी सी छोटी है, नीचे वाली आर्म्स कंपैरेटिवली आपकी बड़ी है। इसे हम बोलते हैं सब मेटासेंट्रिक, यानी मेटासेंट्रिक नहीं रही, अब थोड़ी सी सेंटर से हट चुकी हैं आपकी आर्म्स। एक अगर आप देखोगे तो इसमें एक साइड की आर्म एकदम छोटी हो गई और एक साइड की आर्म एकदम बड़ी हो गई, तो इसे हम कहते हैं एक्रोसेंट्रिक, ठीक है। तो एक साइड की आर्म्स आपकी क्लोज पहुंच गई टू it's and. And एक केस में क्या हुआ, एक साइड की आर्म्स आपकी बेचारी गायब ही हो गई, और दूसरे साइड की आर्म जो है सिर्फ यही प्रेजेंट है, इसे हम कहते हैं टीलोसेंट्रिक। तो this is not telocentric है ना, क्योंकि इसमें आर्म्स गायब नहीं है। ये क्या है आपका? एक्रोसेंट्रिक है। ये आपका क्या है? सब मेटासेंट्रिक है। ये आपका सब मेटासेंट्रिक है। ये आपका क्या है? मेटासेंट्रिक है, ठीक है। एंड काफी बार क्या होता है, this is the primary constriction. अगर आप क्रोमोसोम ड्रॉ करोगे तो पहला जो आपका डिप आएगा वो यहाँ पे आएगा, this is primary constriction. काफी बार क्या होता है, एक सेकेंडरी कंस्ट्रिक्शन जो है वो भी पाई जाती है, इसे क्या कहते हैं हम लोग? सैटेलाइट कहते हैं। तो एक छोटा सा रीजन है, है ना, काफी कम क्रोमोसोम्स ऐसे होते हैं जिनमें एक छोटा सा नॉन स्टेनिंग रीजन है, इतना छोटा है कि आप स्टेन भी नहीं कर सकते, इसे सेकेंडरी कंस्ट्रिक्शन कहा जाता है, ठीक है। And this is called as satellite. तो जिन क्रोमोसोम में सैटेलाइट पाई जाती है, सेकेंडरी कंस्ट्रिक्शन पाया जाता है, उन्हें सैट क्रोमोसोम्स कहा जाता है। Then there is another organelle called peroxisome. नाम क्या है? पेरोक्सिसोम माइक्रोबॉडी के अंदर आती है। तो पेरोक्सिसोम का जैसे नाम है, ये क्या करेगा? पेरोक्साइड मेटाबॉलिज्म करेगा। यानी आपका पेरोक्साइड जो कि एक हार्मफुल सब्सटेंस है, ये अगर बना है किसी cell के अंदर, प्लांट और एनिमल दोनों में पाया जाता है, then it would be degraded to water and oxygen. Water भी हमारे लिए अच्छा है, ऑक्सीजन भी हमारे लिए अच्छा है। तो एक खराब चीज जो है, हजार्डस चीज जो थी, उसको हमने अच्छी अच्छी चीजों में कन्वर्ट कर दिया, that is your peroxide metabolism. Got it? So I guess the lecture was quite long, but I hope you got most of the points, क्योंकि in mind map it becomes really important to consolidate the content. तो हमारे लिए भी काफी डिफिकल्ट हो जाता है अगर यही चैप्टर अगर मैं batch में पढ़ा रहा होता, जो कि मैंने पढ़ाया भी है obviously, then I have taken good time for it. I guess I have taken four different lectures और एक एवरेज लेक्चर लगभग दो ढाई घंटे के आसपास का था। यानी अगर आठ घंटे का काम, दस घंटे का काम अगर हम एक घंटे के अंदर कर रहे हैं, तो we are pondering upon the most important of the points. ऐसे पॉइंट्स जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, जिनसे पेपर आपका बनेगा ही बनेगा। तो if you will be looking forward for the you know past year question papers, then you will be finding most of the questions of last five years in this lecture for sure, है ना। आपको बहुत आराम से जो है वो सारे क्वेश्चंस इस लेक्चर से आते हुए दिख जाएंगे, because यहाँ पर आपका नाइन्टी परसेंट काम डन हो जाता है। आपको क्या करना है आपसे मेरे लेक्चर में आने से पहले ये याद रखिए, है ना, थोड़ा सा होमवर्क भी करके आइए। आपको क्या करना है, जब भी आप किसी भी माइंड मैप लेक्चर में आए, है ना, हर टीचर आपको ये बता ही रहे होंगे, बट स्पेसिफिकली मैं अपने लेक्चर्स के लिए बता देता हूँ, आपको एक बार एक चैप्टर को खुद से पढ़ना है। वन चैप्टर रीड करिए, है ना, चाहे आप लेक्चर देखते हो किसी के, या आपने सब्सक्रिप्शन ले रखा हो, या आप यूट्यूब से पढ़ते हो, that's another thing. आप एक चैप्टर को खुद से पढ़िए, then N C E R T को रिविजिट करिए।
और फिर हमारी ये जो वीडियो है इसको वन पॉइंट फाइव एक्स पे देखिए, क्योंकि टू एक्स तो मैं ऑलरेडी काफ़ी तेज़ बोलता हूँ तो मुझे नहीं लगता कि टू एक्स आप झेल पाओगे। अगर झेल पा रहे हो that's very good. One point five x पर माइंड मैप लेक्चर देखिए, तब आपको इसका मैक्सिमम आउटपुट मिलेगा। अगर आप फर्स्ट टाइम में माइंड मैप देख रहे हो तो हो सकता है आपको ये पचास परसेंट ही इंप्रूवमेंट दिला पाए, है ना। फर्स्ट टाइम में अगर आप देख रहे हो तो पचास परसेंट, ये होमवर्क करने के बाद अगर आप देख रहे हो ninety nine percent, hundred percent, जो भी आप लगाना चाहें, maximum possible thing depending upon your you know conceptual clarity कि आपको पहले कितनी चीजें समझ में आई है। This is the ideal scenario, right. So thank you so much guys for watching this video. आप मैं मिलता हूं आपसे अगले चैप्टर के माइंड मैप के साथ, जहां पर पॉसिबली हम लोग morphology of flowering plants discuss कर रहे होंगे, and then we will you know proceed forward towards anatomy of flowering plants and then to rest of the topics जो कि हमें अलॉट किए गए हैं। तो उसका भी एक पूरा का पूरा फ्लो जो है मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। But this lecture was really very important and I hope that you got the basic concepts of cell. And अब हम लोग अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स को, अलग अलग टाइप के सेल्स को डिटेल में स्टडी कर सकते हैं। Thank you so much, मिलता हूं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए शुक्रिया, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।